Yes, good afternoon everyone. Yeah, start the recording also. Yes, good afternoon everyone. Am I audible? मुझे बताइएगा आपकी आवाज़ सुन पा रहे हैं? We'll start in 1 minute. एक मिनट में हम लोग शुरू कर देंगे अभी सारी चीज़ों को। एक रूपल को पूछ लो ऑडिबल है क्या, चेक करो रूपल को कॉल करके। We'll start in 2 minutes. मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आपने कल जो क्लास हुई थी उसको रिवाइज कर लिया है, और सर मैं एब्सेंट था, अगर कोई स्टूडेंट ये बोलना चाहे तो उसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। Even those who have missed yesterday, they will be able to understand everything. Full page towards me once. हम लोग एक मिनट में शुरू करेंगे। लेआउट सीन 1 कर दीजिए प्लीज, सीन 1 कर दीजिए, बेटर होगा वो उधर से। या या इट्स कमिंग, इट्स कमिंग, आ रहा है। ओके ठीक है, चलिए। Yesterday we have discussed about something about the structure of the Companies Act. We have talked about MCA rules बनाता है, MCA समय समय पर notifications लाता रहता है। But today's discussion is basically on the types of companies, कि क्या-क्या प्रकार की कंपनीज होती है। ये चार्ट हमने कल भी देखा था, ये पीडीएफ और चार्ट ग्रुप्स में सर्कुलेटेड हैं ऑलरेडी। और मैंने कल एक बात आपको बोला था कि after you attend the class next 20 minutes अपने चेयर से मत उठिए, बल्कि आपको आने वाले 20 मिनट में घर में भी क्या करना है, once my class is over, copy pen लेकर वापस पूरे क्लास के फ्लो को अपने हैंडराइटिंग में याद करके लिखिए। वो जो आप लिखेंगे ना वो ज्यादा लंबे समय तक रिटेन होगा। मेरे संग जो आप लिखते हैं ना उसमें सिर्फ फोकस राइटिंग, हैंडराइटिंग और अपने बस कॉपी करने में रहता है कि बोर्ड को देखकर मैं कॉपी कर लूं, पर वो वाला राइटिंग जो है वो आपको हमेशा याद रहेगा। Is it fine everyone? चलिए, तो आज हम लोग देखने वाले हैं various types of companies on the basis of liability, members, control, access to capital, जिसका ट्रेलर हमने कल भी थोड़ा सा सुना था। तो एक चीज आपको बता दूं, आपके पास अगर मेरी किताब ऑलरेडी है या नोट्स आकर आपको हमारे यहाँ से दिया हुआ है, तो नोट्स आप देखोगे, जो भी नोट्स आपको दिया हुआ है, डेफिनेशन से रिलेटेड नोट्स दिया होगा हर कोर्स को, तो डेफिनेशन से रिलेटेड जो नोट्स हैं वो आपको यहाँ पर आपको डेफिनेशन से रिलेटेड नोट्स दिखाई देने लगेंगे, जहाँ पर सारे टाइप के डेफिनेशंस हैं। तो मैं पहले एक बहुत ईजी डेफिनेशन एक बार शुरू करता हूँ, रिवाइज कराते हुए आपको फिर आगे ले जाऊंगा। The easy definition is of a private company. Screen दिख पा रहा है? सेक्शन 2 क्लॉज बोलते हैं इस ब्रैकेट को। सेक्शन 2 के जो डेफिनेशन वाले एरिया में जो आता है उसको क्लॉज बोलते हैं। तो सेक्शन 2 क्लॉज 68, तो प्राइवेट कंपनी क्या होता है, ये डेफिनेशन अभी हम लोग एक बार एनालाइज कर लें, फिर हम लोग आगे जाएंगे। आपको ये बात मैंने बताया था कि इंडिया में प्राइवेट कंपनीज के नंबर्स ज्यादा हैं, कंपैरेटिवली पब्लिक कंपनीज कम है। तो प्राइवेट कंपनी सर लोग क्यों बनाते हैं, पब्लिक कंपनी लोग क्यों नहीं बनाते, सबको को पब्लिक कंपनी बनाना चाहिए? रीजंस हैं अपने अपने कि अगर आपको लग रहा है काम का स्केल बहुत छोटा है, क्लोजली फैमिली टाइप की कंपनी है जिसमें सारे फैमिली मेंबर्स ही उसमें हैं, तो ऐसे केस में हम लोग प्राइवेट कंपनी बनाते हैं। और ऊपर से प्राइवेट कंपनी के लिए फॉर्मेलिटीज भी कम है। एमसीए का रिलैक्सेशन नोटिफिकेशन आया हुआ है जहां प्राइवेट कंपनी को बहुत सारे सेक्शंस कंप्लाई नहीं करने पड़ते, तो दोनों बातें हैं, तो इसीलिए लोग प्राइवेट कंपनी ज्यादा बनाते हैं। तो प्राइवेट कंपनी क्या कंपनी है जिसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, मैंने आपको कल बताया था कि रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं फॉर इंटरनल मैनेजमेंट। तो प्राइवेट कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में, याद रखना, जिसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में तीन बातें लिखी हुई होंगी, उनको हम प्राइवेट कंपनी बोलते हैं। और वो तीन बातें जो हैं वो भी बहुत फेमस है, आपने पक्का सुना होगा स्कूल कॉलेज में, शेयर्स पर रेस्ट्रिक्शन है ट्रांसफर्स पर। मैंने प्रोहिबिशन नहीं बोला, पूरा ट्रांसफर करना मना नहीं है, कुछ पाबंदियां हम लगा सकते हैं। शेयर ट्रांसफर करने के पहले कुछ कुछ पाबंदियां हम लगा सकते हैं कि आप बाहर वाले को शेयर्स देने के पहले कंपनी के अंदर जो है उनको दीजिए। सेकेंडली, यहां पर maximum number of share holders 200 होगा और 200 काउंट करते वक्त कुछ कुछ टाइप के लोग काउंट नहीं होते हैं, हम लोग देख लेंगे। एंड थर्डली, यहां पर आपकी private company public issue of securities नहीं कर सकती, शेयर्स पब्लिक को आप प्रोस्पेक्टस के थ्रू इशू नहीं कर सकते, अपने अंदर जो देना है आप दीजिए। तो ये तीन चीजें अगर हैं तो आपकी कंपनी प्राइवेट कंपनी मानी जाती है। वेरी इजी डेफिनेशन। तो look at the screens, section 2 clause 68, ये बुक में है, एक बार मार्क कर लो कि ये डेफिनेशन हो रहा है, फिर मैं आपको पीपीटी से दिखा दूंगा बिकॉज पीपीटी मैंने सर्कुलेट किया है। पहले है ना एक कॉन्सेप्ट था कि प्राइवेट कंपनी की पेड अप कैपिटल मिनिमम 1 लाख होनी चाहिए, आज के दिन वो नहीं है, हो सकता है फ्यूचर में फिर भी आ जाए तो अमेंडमेंट होगा तो हम बता देंगे, पर ऐसा कुछ नहीं है कि पेड अप कैपिटल 1 लाख हो, वो जरूरी नहीं है। एंड अपने आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के थ्रू, एओए बोलते हैं, एओए के थ्रू तीन बातों का यहां ध्यान रखने बोला जाता है। वो तीन बातें क्या-क्या हैं? रेस्ट्रिक्ट करती है right to transfer shares, restrict is the word which you have to use, prohibit मत लिखना क्योंकि शेयर ट्रांसफर प्रोहिबिटेड नहीं है, रेस्ट्रिक्टेड है। प्रोहिबिट का मतलब तो आप फिर कर ही नहीं सकते हो, बट यहां वर्ड क्या है, रेस्ट्रिक्टेड।
मैक्सिमम मेंबर्स यहां पर जो मैक्सिमम मेंबर्स होंगे वो कितने हैं? मैक्सिमम मेंबर्स, मैक्सिमम मेंबर्स यहां पर 200 हैं, अंडरस्टूड। और फिर लिखा है उस लाइन के बाद प्रोवाइडेड, यानी कि प्रोवाइडेड जब वर्ड आता है लॉ में, मैंने आपको हमेशा बताया था बेयर एक्ट के लैंग्वेज से पढ़ना चाहिए। इट्स, ये ऊपर वाले का एक्सेप्शन है कि यहां पर बोला जा रहा है कि कुछ कुछ लोग इसमें 200 की गिनती में नहीं आएंगे। तो व्हेन आई से कि कुछ कुछ लोग 200 की गिनती में नहीं आएंगे, इसका मतलब जानते हैं आप? जानते हैं कि सपोज एग्जाम में आएगा एक्स प्राइवेट लिमिटेड में 250 मेंबर्स है, तो 250 मेंबर्स देखकर आप भावुक हो जाएंगे, 200 के ऊपर चला गया। बट फिर लिखा रहेगा 250 में से 60 इसके एम्प्लॉइज भी हैं, शेयर होल्डर्स भी हैं, 40 ex employee and share holders भी हैं। तो ये सब है ना माइनस हो जाते हैं, जो एम्प्लॉय मेंबर्स हैं, एक्स एम्प्लॉय मेंबर्स हैं। फिर कुछ लोग ज्वाइंटली होल्ड करते हैं, तो ज्वाइंट शेयर होल्डर्स अगर हैं, सपोज दो लोग हैं तो उनको एक माना जाएगा, तो joint share holders are counted as one. ये बातें भी यहां पर लिखी भी हैं, लिखी हुई है दैट अगर कोई ज्वाइंटली होल्ड कर रहा है शेयर्स तो उसको आपको एक ही मानना है, उसको दो नहीं मानना है, ओके। और ये एम्प्लॉयमेंट वाली बात भी और एक्स एम्प्लॉयमेंट वाली बात भी दिख रही है। तो मैं एक बुक दिखा दूं, बेयर एक्ट के लैंग्वेज को इंटरप्रेट करवा दूं, and then I will go to the other points, okay. Next लिखा हुआ है इट प्रोहिबिट्स पब्लिक इशू। इस बार प्रोहिबिटेड है। सर आप तो बोले थे ना कि प्रोहिबिट नहीं यूज करना है, मैंने शेयर ट्रांसफर के लिए बोला था कि प्रोहिबिट शब्द यूज नहीं करना है, यहां पर तो आप कर ही सकते हो, बल्कि करोगे आप। डिड यू अंडरस्टैंड एवरीवन? तो ये देखिए, अब हम लोग इसी डेफिनेशन को थोड़ा अच्छे तरीके से एनालाइज करते हैं पीपीटी के थ्रू, जो आपको ऑफ कोर्स बेटर पसंद आता है, याद हो जाता है कि ये है प्राइवेट कंपनी की बातें जो हमने अभी बेयर एक्ट के लैंग्वेज को देखा था। तो इसलिए आपको नोट्स बनाने का एफर्ट बहुत कम हो जाएगा, बिकॉज मैं आपके लिए पीपीटी आपको मेल भी करवा दूंगा, और जो मोबाइल ऐप से कर रहे हैं उनके ऑलरेडी कोर्स में एडेड है। सो प्राइवेट कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसके आर्टिकल्स में कितनी बातें हैं? तीन, ओके। और इस तीन बातों को याद करने का एक तरीका होता है, एंड वो तरीका कई बार ऐसा यूज हो सकता है, टी एम, टीएमसी नहीं, तृणमूल कांग्रेस में कैलकाटा के पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं कर रहा हूं, पी यानी कि ट्रांसफर ऑफ शेयर्स पर, मेरे संग संग बोलो, बोलो वरना बाहर आ जाऊंगा, ट्रांसफर ऑफ शेयर्स पर रेस्ट्रिक्शन है, रेस्ट्रिक्शन, प्रोहिबिशन नहीं। मेरी एक्टिंग किया करो ताकि आपको वर्ड्स पर कमांड आए। मैक्सिमम डिबेंचर होल्डर्स नहीं बोला, मेंबर्स, शेयर होल्डर्स जिनका नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स पे आता है, मैक्सिमम मेंबर्स 200 हैं, और 200 को काउंट करने के समय क्या क्या एक्सक्लूड होता है और क्या ट्रीटमेंट होता है वो लिखा हुआ है। टीएमपी याद रहेगा shortcut, and it prohibits public issue of securities. तो जहां आपके बुक्स में खुलवाया था मैंने आपको ये सेक्शन 2 क्लॉज 68, वहां लिख लेना, बुक में लिख लेना, जिनके पास बुक है, जिनके पास बुक नहीं है वहां ऐसे लिख देना, we did section 2 clause 68 that MCA notification gives lot of relaxations to private company. MCA का जो नोटिफिकेशन है वो बहुत सारे रिलैक्सेशंस देता है प्राइवेट कंपनी को। MCA relaxation gives lot of notifications to private company. ये आप लिख लीजिएगा। ओके एवरीवन, तो ये चीज जरूरी है आपको कि आर्टिकल्स की बातों को आप रेफर करते हुए समझाएंगे। तो जो लोग की इंग्लिश वीक है वो हमेशा इन हिंदी डायलॉग्स को और रिवीजन लिंक्स में भी मैं हिंदी इंग्लिश मिक्स करके भेजूंगा। That articles are containing three restrictive provisions, तब आपकी कंपनी प्राइवेट कंपनी होती है। तुम तो बचपन से पता है क्या सीखते हुए आए हो, प्राइवेट कंपनी वो कंपनी है जिसके नाम पर एंड में प्राइवेट लिमिटेड हो। हाँ, नाम के एंड में प्राइवेट लिमिटेड होता है, बट सिर्फ उसको देखकर आप नहीं डिसाइड करते, क्योंकि अगर आपकी प्राइवेट कंपनी इन तीनों चीज में से किसी एक का भी उल्लंघन कर रही है तब वो प्राइवेट कंपनी का फिर फायदा नहीं उठा पाएगी। Is it okay? तो इस डेफिनेशन के बाद हम लोग एक नेक्स्ट डेफिनेशन में पहले जाएंगे, that is the next definition would be holding and subsidiary company would be our next line of attack. Section 2 clause 87. Section 2 clause number 87. Our next discussion would be section 2 clause 87. उसमें आ जाइएगा एक बार, सेक्शन 2 क्लॉज 87 पर आ जाइएगा। तो एक बार मैं दोनों एंगल से चल रहा हूं, मैं आपके बुक्स में भी, अच्छा बुक्स में जिनके पास बुक्स है, did they write this lot of relaxations, book में भी लिखते चलो और वहां लिखना पीपीटी टू बी रेफर्ड, बुक में लिखते चलोगे आप। Now section 2 clause 87, book या नोट जो भी आपके पास अभी है, कि सब्सिडरी कंपनी का क्या मतलब होता है। What do you understand by the word subsidiary company? Subsidiary company से आप क्या समझते हैं? मेरी बात ध्यान से देखना। एक शब्द यूज किया है मैंने होल्डिंग कंपनी और एक शब्द मैंने यूज किया है सब्सिडरी कंपनी। तो एक कंपनी, मेरी हिंदी में एक बात ध्यान से सुनो, एक कंपनी, मैं ऊपर हूं सपोज, नीचे वाले कंपनी में जब होल्ड करे more than 50% of the voting power, मैं ब्राउन लिमिटेड हूं ना, ब्राउन है आज, ठीक है, मैं मोर देन 50%, मैं more than 50% of the voting power hold कर रहा हूं। ट्राई टू अंडरस्टैंड, मैं अगर more than 50% of the voting power hold कर रहा हूं तो मैं हो गया हूं होल्डिंग कंपनी, और जिस कंपनी में होल्ड कर रहा हूं वो मेरी सब्सिडरी। एक तरीका यह है। और, और मतलब अथवा या, या मैं एक कंपनी हूं, मेरा और उसके संग कोई अग्रीमेंट हुआ है एंड उस अग्रीमेंट के कारण आई एम कंट्रोलिंग, इंग्लिश ध्यान से सुनना, the composition of board of directors of another company. I am controlling the composition of board of directors. इसका क्या मतलब है? आई कैन अपॉइंट, गोदी करके मैं वहां डायरेक्टर्स को बैठा सकता हूं, अरे ऐसे बोल रहा हूं, I can appoint majority directors on that company, I can remove majority directors of that company. तो होल्डिंग एंड सब्सिडरी के दो तरीके आपने सुने, तो उन्हीं के बारे में हम लोग फिर से यहां देखते हैं। होल्डिंग कंपनी कंट्रोल्स, ये वर्ड्स आंसर्स में आने चाहिए, मैं बता रहा हूं आपको। It controls पूरा वर्ड देखो ध्यान से, it is controlling the composition of board. ये वर्ड्स देखो ध्यान से, स्टूडेंट्स बोलते हैं हम अपने वर्ड्स में लिख दे, मैं फ्रीडम नहीं दूंगा क्योंकि लोग पता है क्या लिख के आते हैं, इट कंट्रोल्स के जगह लिख देते हैं इट हैंडल्स। वाह वाह वाह, देखो पूरा काया पलट दिया। तो मैंने अपने करियर के इन 20-21 सालों में देखा है, when we check the papers कि students write when one company handles that another company, what is this, फिर बोलते हो अपने वर्ड्स में लिख रहे हो। Controlling the composition of BOD, ये लिखना जरूरी है। और नीचे फिर समझाया गया है कॉम्पोजिशन ऑफ बीओडी का मतलब, यहाँ पे इन्होंने समझाया है क्लॉज बी में, दैट बाय इट्स इच्छा डिस्क्रिशन इट कैन अपॉइंट और रिमूव ऑल और मेजॉरिटी डायरेक्टर्स ऑफ दैट कंपनी, जो मैं आपको बोल रहा था। तो जिनके पास नोट्स है वो मार्क भी कर रहे हैं। नेक्स्ट देखोगे, it is, it is controlling more than half of the total voting power, जैसा मैंने आपको बोला, more than 50% of the voting power of that company वो होल्ड कर रहे हैं, more than 50% of the voting power, okay. खुद कर रहे हैं, लैंग्वेज ध्यान से देखना, या तो वो खुद कर रहे हैं या वो खुद नहीं कर पा रहे तो कैसे कर रहे हैं सर, या अपनी सब्सिडरी कंपनीज की सहायता से कर रहे हैं। वापस ध्यान से देखो, या तो मोर देन 50% ऑफ द वोटिंग पावर <coughs> वो खुद कर रहे हैं और एट इट्स ऑन इट्स ओन, अलग अलग इंक है ना, मैंने आपको बोला था कलरफुल पेन्स लेके आइए लॉ क्लास में, या अपने सब्सिडरी कंपनी की सहायता से कर रहे हैं। ये जो लाइन है ये अभी मैं आपको दिखाऊंगा एग्जाम्पल के थ्रू। तो did you understand this everyone? तो इन दोनों में से, तीनों में से जो भी तरीका हो उस तरीके से हम लोग होल्डिंग सब्सिडरी का रिश्ता मानते हैं कि बना है। सर, आ, ये और कोई तरीका है इसको समझने का? यस, मैं आपको दिखाऊंगा वो चार्ट, वो डायग्राम आपको अभी दिखाता हूं बेसिक के अंदर। यस, लेआउट, यस दिख रहा है। If any one of the three happens then the holding subsidiary relationship comes into picture. आपने वहां मार्क किया था ना कंट्रोल्स, एक संग संग में लिपसिंग कर लीजिए घर में भी, controls the affairs of the company लिख के नहीं आ सकते आप। It controls the composition of BOD, क्योंकि उसका एक अलग मीनिंग है कि at its discretion it can appoint और यस बोलो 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 रिमूव मेजॉरिटी डायरेक्टर्स। वेरी गुड। तो लिखा हुआ है ध्यान से, if one company holds more than 50% of the total voting power on its own or along with its subsidiary, जो भी हमने सीखा, it controls the composition of BOD. Very good. और चेन होल्डिंग, इसका मतलब है ए सपोज होल्डिंग कंपनी है बी का, ठीक है, बी है होल्डिंग सी का, तो माना जाएगा C is also a subsidiary of A limited. Is it okay? Sorry मैं कहीं और चला गया हूं अभी, पीपीटी चेंज हो गई।
तो ये भी किसका सब्सिडरी माना जाएगा? ये भी सब्सिडरी माना जाएगा फिर ए का। C limited is a subsidiary of A limited. पक्का एवरीवन? तो होल्डिंग सब्सिडरी संग संग में याद हो गया है that if any one of these happens, when one company controls the composition of BOD, when one company is holding more than 50% of the total voting power. So ये सारी चीजें तो मेरे पहले पढ़ी हुई है, रुकिए नई चीजें भी आने वाली है, पेशेंस रखिए, new things will also come into picture. Now look here, look at this question everyone. A limited, वो जो लाइन था ना, who, uh, at its own, on its own और along with its subsidiaries, through its subsidiary भी अगर वो होल्ड करे, अरे वो लाइन जो बेयर एक्ट में हम लोग देखे थे अभी अभी, उससे रिलेटेड कुछ पढ़ रहे हैं अभी। यहाँ पे लिखा हुआ है, देखोगे आप, A limited is a holding company of B limited and C limited. This is given in question. PPT आपको दिया हुआ है, फुल पेज करो एक बार, बच्चे कॉपी कर लेंगे, फोटो उतार लेंगे अगर उनके पास ये नहीं है। तो ये पूरा क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में 5 मार्क्स के लिए आया हुआ है। In all the courses the same question has been asked, CA, CMA, CS. It's a very popular question on holding and subsidiary. तो जिनके पास नहीं है वो इमेज भी ले सकते हैं, जिनके पास नहीं है ध्यान से देख लो प्लीज। तो यहां पर क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, फुल पेज एक पढ़ लो मेरे संग। तो ए लिमिटेड जो है वो बी और सी का होल्डिंग है, होल्डिंग कंपनी है, ठीक है। एंड बी और सी जो है वो डी लिमिटेड में बी जो है 30% इक्विटी होल्ड कर रहा है और सी जो है वो 35% इक्विटी होल्ड कर रहा है, पेपर में दिया हुआ है। ओके, लेआउट वंस। तो मेरा क्वेश्चन ये है, is D limited a subsidiary of A limited? से वापस बोलिए, क्या डी लिमिटेड ए लिमिटेड का सब्सिडरी है? तो स्टूडेंट्स पहले तो ये बोलते हैं सी वहां ए तो होल्ड ही नहीं कर रहा डी में, तो सवाल ही कैसे होता है। वापस सुनिए, when a company through its subsidiary also holds more than 50%, when a company through its subsidiary it is holding more than 50%, तो ए जो है वो बी के थ्रू पूरा 50% नहीं होल्ड कर रहा है, पर ए ने क्या किया, अपने दो तीन सब्सिडरीज के थ्रू भी अगर होल्ड करता है डी लिमिटेड में मोर देन 50%, अगर अपने दो सब्सिडरीज के थ्रू भी होल्ड कर रहा है, एकदम एग्जांपल्स क्लियर हैं, तो इस सिचुएशन में आपका आंसर आपको मिल ही गया होगा। When a company along with its subsidiary, answer typed है यहां पर, holds more than 50% of the total voting power of another company, then the first holding company, that is A Limited in our example, is a holding company of that D Limited, क्योंकि आपको रीजन यहां पे दे भी दिया है। बट एक क्वेश्चन ये होता है, क्या बी लिमिटेड होल्डिंग कंपनी है डी लिमिटेड का? क्या सी लिमिटेड होल्डिंग कंपनी है, अ, डी लिमिटेड का? या उल्टा बोलूं, क्या डी लिमिटेड सब्सिडरी है बी और सी के? आंसर नो है। सर, अ, ये कैसे हुआ नो?
देखो ध्यान से सुनो मेरी बात, बी और सी जो है वो तो 30 और 35 ही होल्ड करते हैं ना, तो बी और सी तो 30 एंड 35 ही होल्ड कर रहे हैं, तो उनका तो मोर देन 50 है ही नहीं। हाँ हो सकता है अब तुम बोलोगे क्या पता सर वो वाला क्लॉज हो जाए, it controls the composition of BOD. हाँ अगर वो वाला हो जाए और इंफॉर्मेशन दिया हुआ हो तो वो भी हो सकता है। सर वापस बोलिए, होल्डिंग सब्सिडरी दो तरीके से बनता है। तो स्टूडेंट्स यूजुअली क्या करते हैं, वो सिर्फ पहला तरीका देखते हैं, that is holds more than 50% of the voting power खुद या सब्सिडरी के थ्रू। पर अगर मैं क्वेश्चन को चेंज करके कुछ अलग इंफॉर्मेशन डाल देता, ये होल्डिंग तो मेरी 49% ही है पर मेरा उनके संग अग्रीमेंट है दैट आई विल अपॉइंट और रिमूव मेजॉरिटी डायरेक्टर्स, तब मैं किस लाइन के अंदर फंस जाता? जल्दी बोलो। Controls the affairs of the company नहीं बोलोगे, बार बार बोलो controls the composition of BOD. तो उस हो जाता तो, पर हमारे इंफॉर्मेशन में ऐसा कोई नहीं दिया हुआ है, कुछ नहीं दिया हुआ है। तो याद रखना डी लिमिटेड बी लिमिटेड का तो नहीं होगा क्योंकि मोर देन 50 नहीं हो रहा है। डी लिमिटेड सी लिमिटेड का भी सब्सिडरी नहीं होगा, but D limited A limited का सब्सिडरी हो गया। कैसे हो गया? बिकॉज ए लिमिटेड अपने सब्सिडरीज के through. Sir A holding company B C का आपको पता कैसे चला? इंफॉर्मेशन क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ है, तो वो अपने सब्सिडरीज के थ्रू वहाँ अगर होल्ड कर रहा है तो बल्ले बल्ले। Did you understand everyone? तो हम लोग क्या पढ़ रहे थे? हम लोग पढ़ रहे थे होल्डिंग सब्सिडरी का डेफिनेशन। इसके पहले हमने बेयर एक्ट के लैंग्वेज को दिखाया कि कैसे लिखा हुआ रहता है, and then we started analysing here. तो मैं बुक में भी साथ में आपको काम करवाते जा रहा हूं। तो ये तरीका अगर होता है तो होल्डिंग सब्सिडरी कंपनी बन जाता है, जिसको हम लोग कई बार बोलते हैं कि ग्रुप कंपनीज हैं इन लोग। ओके, नाउ कई बार क्या होगा कि एक कंपनी में ऐसा सिचुएशन आप देख सकते हैं, फुल पेज करो तो ये बहुत थियोरेटिकल सिचुएशन है, रियल लाइफ में you will not come across such situations. पढ़ के देखिए एक बार, स्टार्ट रीडिंग दिस एग्जाम्पल। और जो वर्ड्स यूज करना है, अगर आज तुम रिवाइज करोगे बहुत पूरा वर्ड टू वर्ड याद हो जाएगा, उसको छोड़ के रखोगे तो भूल जाओगे। एग्जाम में डेफिनेशन नहीं पूछता है सर, तो पढ़ा क्यों रहे हैं, पर इस पर केस स्टडीज पूछ सकता है। तो आपको अगर डेफिनेशन पता होगा तो केस स्टडी सॉल्व करते वक्त इनडायरेक्टली डेफिनेशन लिखकर फिर एनालिसिस करके कंक्लूड करना है। या इंटीग्रेटेड एमसीक्यूज में भी आपको ये सारे वर्ड जो मैं बार बार एम्फोसाइज कर रहा हूँ, थ्रस्ट ले डाउन कर रहा हूँ, ये सब आपके मुंह पर रहना चाहिए। तो ये बहुत टिपिकल सिचुएशन है कि इसकी दो होल्डिंग कंपनीज है। पक्का एवरीवन? नाउ लुक हियर, हम लोग पढ़ रहे थे इन चीज़ों को। अब वापस से आप डेफिनेशन के इस बेयर एक्ट में आइए। Look here everyone, full page रखा है, एक मिनट और।
Subsidiary company means a company in which the holding company controls और एक्सरसाइजेज, ये सारे वर्ड्स दिखने लगे। It means a company. तो ये जो वर्ड है ना कंपनी, तो मैंने आपको कभी लाइफ में बताया होगा लेआउट, या आपने मेरे से सुना होगा कि कंपनी का शब्द का मतलब होता है नॉर्मली कि जो कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर हुई हुई हो वो होती है कंपनी। यही सुना आपने कि कंपनी का मतलब होता है जो कंपनीज एक्ट के अंदर रजिस्टर हुई हुई होती है उसे हम बोलते हैं कंपनी। तो आपको लगेगा, अ, सब्सिडरी कंपनी इंडियन कंपनी है जिसमें एक होल्डिंग कंपनी ऐसा ऐसा होल्ड कर रही है, सही बात है। बट ध्यान से देखना जो मैं बताना चाहूंगा, यहां पर एक चीज लिखा हुआ है, the expression company includes body corporate, यानी कि यहां पर इवन लिख लेना, इवन फॉरेन सब्सिडरीज, यानी कि आपकी कोई फॉरेन कंपनी में सब्सिडरीज है वो भी कवर हो जाएंगे। ओके, यानी कि यहां इस क्लॉज के लिए डेफिनेशन थोड़ा सा अलग है। Full page, even foreign subsidiaries are covered here, sorry, so even foreign subsidiaries are covered here से पता कैसे चला आपको? मैं कंपनी शब्द का मीनिंग नहीं चेंज कर रहा हूं, मैं आज भी बोल रहा हूं नॉर्मली कंपनी का मतलब जो कंपनीज एक्ट के अंदर कंपनी है, बट इस क्लॉज के लिए क्योंकि हम लोग लॉ में बहुत एनालाइज करते हैं, लॉ में कई बार एक पर्टिकुलर क्लॉज के लिए भी डेफिनेशन अलग हो जाती है, तो लिखा हुआ है clearly the word company includes body corporate, do remember this, पक्का everyone. So holding company, subsidiary company, आप विश्वास नहीं मानोगे फाइनल लेवल तक ये सारे डेफिनेशंस आपको फिर से पता होना चाहिए। रीजन क्योंकि इसके जो इंपैक्ट होते हैं वो आपके कई बड़े-बड़े सेक्शंस के अंदर भी आते हैं। लेआउट प्लीज, ये maximum 2 layers of subsidiary वाली हम लोग बात अगले क्लास में देखेंगे, इसमें क्या कुछ ज्ञान आपको मिलेगा सुनने को, वेरी इंटरेस्टिंग थिंग, ये हम लोग फिर से देखेंगे थोड़ी देर बाद। This is very important. Now holding subsidiary का डेफिनेशन हम लोग पढ़ रहे थे, वो हो गया। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज वापस से हम पब्लिक कंपनी के डेफिनेशन में चलते हैं। We'll go to the definition of a public company, section 2 clause 71। से ये सारे नंबर्स याद करने हैं क्या, 68 71? नहीं, सेक्शन 2 में है डेफिनेशंस, इतना करने से चलेगा आपको। और डेफिनेशन बहुत अच्छा दिया है, public company means a company which is not a private company. Public company is a company which is not a private company. इसका मतलब क्या है? Can anyone tell me in the chat box what is the meaning of this line? कोई बताएगा मुझे? Public company is a company which is not a private company. क्या समझते हैं आप इस लाइन से? मैं वेट करता हूं एक minute. Public company is a company which is not a private company. What do you understand by this line? Try please. जिसके आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में वो तीनों में से एक भी रेस्ट्रिक्शन नहीं हो। Very good. And it has a paid up capital as may be prescribed. पहले 5 लाख हुआ करता था, फिर हट गया है, भविष्य में कभी आएगा तो एक पॉपअप आपके पास चला जाएगा। ऐसी कोई मिनिमम पेड अप कैपिटल की रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके एवरीवन। और तुम ये बताओ पब्लिक कंपनी के एंड में क्या लिखते हैं? सर लिमिटेड, ये सबको पता था। नाउ इधर पे आप एक चीज देखोगे, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है एक ठो, अच्छा यहां बना देता हूं। लुक एट दिस एवरीवन, एक कंपनी है एक्स लिमिटेड, ओके, और, और एक कंपनी है Y limited, Y private limited, okay. Now ये जो है ये होल्डिंग कंपनी है, ये सब्सिडरी कंपनी है। प्लीज ड्रॉ कर लीजिए आप लोग भी। तो ये था एक्स लिमिटेड होल्डिंग कंपनी है, वाई प्राइवेट लिमिटेड एक प्राइवेट कंपनी है और वो एक सब्सिडरी कंपनी है। सर तो क्या हुआ है यहां पर? हुआ ये यहां पर कि अगर एक, यस सर बताइए, अगर एक प्राइवेट कंपनी, अगर एक प्राइवेट कंपनी सब्सिडरी हो जाती है पब्लिक कंपनी की, तो वो प्राइवेट कंपनी अब मानी जाएगी पब्लिक कंपनी। वो प्राइवेट कंपनी को आप जो प्रिविलेजेस प्राइवेट कंपनी को अवेलेबल होते हैं एमसीए नोटिफिकेशन के कारण, वो अब अवेलेबल नहीं होंगे। मैं वापस दोहरा रहा हूं, अगर एक प्राइवेट कंपनी पब्लिक कंपनी की सब्सिडरी हो जाती है तो वो प्राइवेट कंपनी अब मानी जाएगी पब्लिक कंपनी। पढ़ के देखो ये लाइन, बट वाइसी वर्सा नहीं है। So what is the meaning of this? Suppose एक कंपनी था S limited, S private limited, वो होल्डिंग कंपनी है किसका सर? वो है टी लिमिटेड का। तो आप ये नहीं बोलोगे कि अब इस पब्लिक कंपनी को हम डीम्ड प्राइवेट मान ले, वो कॉन्सेप्ट नहीं है। Vice versa is not true. तो व्हेन अ प्राइवेट कंपनी, तो जिनके पास फुल पेज बुक नहीं है वो ये लाइन को लिख सकते थे, when a private company is a subsidiary of a public company, then that private company is deemed to be a public company, but not vice versa. मतलब कि ऐसा नहीं है कि पब्लिक कंपनी में आप बोलेंगे डीम्ड प्राइवेट कंपनी का कॉन्सेप्ट नहीं है इस सेक्शन के अंदर। तो वो प्राइवेट कंपनी अब मानी जाएगी पब्लिक कंपनी। सर वो है तो private company, but it will, Y private limited can no longer enjoy, लिख देना, the relaxations granted to a private company. इसका है वो, चाहे तुम आर्टिकल्स में तीन क्लॉज रख के भी रखे हो, पर उसको अब कोई रिलैक्सेशंस, जो प्राइवेट कंपनी को रिलैक्सेशंस मिलता है वो रिलैक्सेशंस अब वाई प्राइवेट लिमिटेड को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। याद रखिएगा, वो रिलैक्सेशंस अब वाई प्राइवेट लिमिटेड को बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है। इज इट फाइन एवरीवन? पक्का? तो ये पूरा पिक्चर आपको क्लियर हो गया है। होल्डिंग कंपनी के बाद मैंने पब्लिक क्यों करवाया? बिकॉज प्राइवेट कंपनी के बाद यू नीड टू नो, लिख रहे हैं, कोई फोटो खींचना चाहता है एक्सटर्नली दूसरे मोबाइल से तो आप ले लिया होगा, लेआउट वंस। तो ये तीनों डेफिनेशन क्लियर है।
ओके सर, सर क्या सारी पब्लिक कंपनी को लिस्टेड होना जरूरी है? ये हमने कल भी सुना था, वापस सुना देता हूं। पब्लिक कंपनी लिस्टेड अनलिस्टेड दोनों हो सकती है। हर पब्लिक कंपनी को स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेडिंग परमिशन के लिए लिस्ट करवाना अपने आप को वो जरूरी नहीं होता है। ऐसी बहुत सारी कंपनीज हैं जो मैंने नाम भी लिख रखा है, वो है पब्लिक कंपनी पर वो अनलिस्टेड है, क्योंकि लिस्टेड में बहुत सारे एडवांटेजेस हैं, पर लिस्टेड कंपनी को बहुत सारे फॉर्मेलिटीज भी होते हैं। तो अभी उनको लग रहा है उतना बर्डन हम क्यों लें, क्योंकि लिस्टेड होते ही स्टॉक एक्सचेंज के requirement, securities exchange board of India के रिक्वायरमेंट, जानते हैं ना सेबी कौन है? अब बोलोगे डॉगी, तमीज से बोलो, watch dog of Indian capital market. तो इसलिए ये कॉन्सेप्ट लोगों का क्लियर होना चाहिए कि पब्लिक कंपनीज लिस्टेड भी हो सकती हैं, अनलिस्टेड भी हो सकती हैं। प्राइवेट कंपनीज यूजुअली लिस्टेड नहीं होती हैं, बट प्राइवेट कंपनीज अपने डिबेंचर्स को इन दिनों देखा गया है मार्केट में, वो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट करवाने लगी हैं। Is it okay? तो ये तीनों डेफिनेशंस क्लियर है। अब ध्यान से सुनो जो मैं बोलने जा रहा हूं। अब मैं एक अमेंडमेंट बहुत इंपॉर्टेंट फेमस डेफिनेशन कराऊंगा जिसका नाम है गवर्नमेंट कंपनी। अच्छा, एक क्वेरी आया है मेरे पास, क्या सब्सिडरी कंपनी में आपने बोला था कि फॉरेन सब्सिडरीज भी कवर्ड है, तो क्या क्या, क्या सर होल्डिंग कंपनी में भी फॉरेन होल्डिंग कंपनीज कवर्ड है? यस, क्योंकि वहां पे भी holding company means a company जब लिखते हैं नीचे लिखा रहता है company includes body corporate. Sir मैं एब्सेंट था, क्या आप मुझे बता सकते हैं ओके, कि सर कंपनी और बॉडी कॉर्पोरेट के बीच में क्या डिफरेंस है? कंपनी जो इंडियन कंपनीज एक्ट के अंदर बना है, बॉडी कॉर्पोरेट के पास सेपरेट एंटिटी है, परपेचुअल सक्सेशन है, पर बॉडी कॉर्पोरेट में इंडियन कंपनी भी कवर्ड है, फॉरेन कंपनी भी कवर्ड है, एलएलपीज भी, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप भी कवर्ड है, याद रखिएगा। तो आइए अब गवर्नमेंट कंपनी के डेफिनेशन को करें। इसमें अमेंडमेंट है, ये आपने पहले नहीं सुन रखा है, ये अमेंडेड चीजें हैं। इसमें अमेंडमेंट क्या है, जो पहले डेफिनेशन आपने बचपन में पढ़ा है वो तो है ही, उसके अलावा कुछ नया ऐड भी कभी-कभी करना पड़ता है एज पर द रिक्वायरमेंट, दिखाऊंगा। तो गवर्नमेंट कंपनी आपको ऑफकोर्स नाम सुनते हैं, आपने कभी इकोनॉमिक्स में भी पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्व में, हाँ सर, जिसमें गवर्नमेंट की होल्डिंग होती है, पर क्या होल्ड करता है और कितना परसेंट होल्ड करता है गवर्नमेंट, वो हम लोग अभी चेक कर लेंगे। तो गवर्नमेंट कंपनी का लैंग्वेज देखो ध्यान से, section two clause 45, minimum 51% of the paid up share capital is held by CG, central government, और स्टेट गवर्नमेंट, ओके, या सीजी प्लस एसजी मिलके होल्ड कर रहे हैं, या दो तीन स्टेट गवर्नमेंट्स मिलके होल्ड कर रहे हैं, तो कई ऑप्शन दिया है। And when I say paid up share capital, remember it is paid up equity या प्रेफरेंस। कोई चैट बॉक्स में बताएगा जब मैं पेड अप शेयर कैपिटल लिख रहा हूं तो पेड अप इक्विटी है या पेड अप प्रेफरेंस है, which one is this? Yes, paid up equity plus पेड अप प्रेफरेंस दोनों कवर्ड है। तो जब मैं लिखता हूं यहाँ पे दोनों कवर्ड हो जाता है, पेड अप इक्विटी भी कवर्ड है यहाँ पर एंड पेड अप प्रेफरेंस भी कवर्ड है। Is it fine everyone? तो गवर्नमेंट कंपनी एक ऐसी कंपनी है जिसमें 51% और more of the paid up share capital is held ऐसे ऐसे तरीके से। अच्छा, इसी में एक और चीज होता है, पहले भी था अभी भी है। अगर एक कंपनी, मेरी बात ध्यान से सुनना, एक कंपनी हूं मैं एंड अगर कोई कंपनी सब्सिडरी है, if a company is a subsidiary of a government company, मतलब उस कंपनी में सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का होल्डिंग 51% और मोर नहीं है, बट अगर एक कंपनी सब्सिडरी है गवर्नमेंट कंपनी की, अंडरस्टूड, उस कंपनी में आ, एक दूसरी company more than 50% equity hold करती है, बिकॉज इक्विटी से ही नॉर्मली वोटिंग पावर आता है। तो अगर आप एक सब्सिडरी है, एक दूसरी गवर्नमेंट कंपनी होल्ड करती है मोर देन 50%, तो आप इस क्लॉज में तो देखो क्या लिखा हुआ है, इस क्लॉज में तो लिखा हुआ है या तो इन लोग का होल्डिंग हो, इन लोग का होल्डिंग 51 क्रॉस नहीं कर रहा है, पर अगर कोई कंपनी सब्सिडरी है गवर्नमेंट कंपनी की, लाइन लिख लो, if a company is a, sir मैं कहां लिखूं, सेक्शन टू क्लॉज 45 आपके बुक्स में लिख लीजिए, या जो लोग पेज मेंटेन कर रहे हैं पेज में, if a company is a subsidiary of a government company then that company is deemed to be, मतलब considered to be, याद रखना, a government company। क्योंकि तुम तो पहला लाइन से पढ़ के गए हो ना, सीजीएसजी का होल्डिंग ढूंढोगे और जानबूझ के पता है क्या लिखेंगे, सीजीएसजी का होल्डिंग 20% दिखाएंगे। सपोज एक क्वेश्चन बनाता हूं मैं, वाई लिमिटेड, वाई लिमिटेड में सीजी का होल्डिंग 20%, एसजी का होल्डिंग 5%, ओएनजीसी एक कंपनी सुना आपने, या भेल, इनकी होल्डिंग 55%। Is Y limited a government company? मुझे आंसर चाहिए आपकी तरफ से, चैट बॉक्स में आंसर मैं पहले पढ़ूंगा। तो वाई लिमिटेड का भी आप बताओगे और मुझे एक्स लिमिटेड के एंगल से भी बताओगे। दो क्वेश्चंस हैं आपके सामने, चलिए मुझे दोनों एंगल से आप सोच के चैट बॉक्स में रिप्लाई करिए। Do it please. देखता हूं लोग क्या लिख रहे हैं, जल्दी। यस, क्या लग रहा है आपको?
Tell me, इस क्वेश्चन को पढ़कर क्या लगा आपको? एक्स लिमिटेड या वाई लिमिटेड के बारे में बताओ, क्या वो वाई लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी है? क्या एक्स लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी है? एक्स लिमिटेड का तो पीपीटी बना हुआ है और वाई लिमिटेड का मैंने लिख दिया था। Is Y limited a government company? Tell me, is X limited a government company? मुझे बताइए। देखो वाई लिमिटेड के केस में यस हो जाएगा, बहुत सिंपल है। एक्स भी क्या लग रहा है आपको? मैं वेट कर रहा हूं। एक्स के बारे में बताइए, एक्स के केस में क्या लग रहा है? वाई के केस में यस क्यों हो जाएगा वो बताइए। क्योंकि वाई लिमिटेड एक गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी होगी, ONGC 55% of suppose voting power भी होल्ड कर रहा है, ऐसा इंफॉर्मेशन दिया रहेगा तो वो होल्डिंग हो गया। एंड अगर कोई कंपनी सब्सिडरी बन जाती है गवर्नमेंट कंपनी की तो वो government company deem to be, sorry, तब वो first company deem to be a government company हो जाएगा। Is it okay? X limited का बताइए मुझे, let me know about X limited, anyone in the YouTube पे जो कर रहा हूँ लाइव क्लास। एक्स लिमिटेड के केस में अब आपको देख के फिर भावुक हो जाओगे आप। कई लोग इसमें फंस जाते हैं, वो क्या करते हैं, टेंडेंसी ये सारा ऐड करने चले जाते हैं। पर आप बात बताओ मुझे, सीजी और एसजी का चेक करना था, स्टेज वन, स्टेप वन क्या था, सीजी और एसजी की होल्डिंग चेक करनी है। तो आप सीजी और एसजी की होल्डिंग जब चेक करते हैं तो 50% ही आ रहा है, it's not more than, it's not 51% और मोर। अब एक बच्चा ओएनजीसी का होल्डिंग क्यों ऐड कर दिया? ओएनजीसी को तो ऐड करने बोला ही नहीं था। देखो आप डायग्राम आपके सामने है, CG SG CG plus SG ही लिखा हुआ है सिर्फ ऐड करने। सर आप बोले थे ना गवर्नमेंट कंपनी जब होल्ड करता है, वो था अगर गवर्नमेंट कंपनी आप में मोर देन 50% होल्ड करके, इक्विटी होल्ड करके अगर आपको अपनी सब्सिडरी बना ले तो। पर ये जो सिर्फ ओएनजीसी का 20% होल्डिंग है, यहां तो देखो 55% वोटिंग पावर होल्ड कर रहा था, इधर पर ओएनजीसी का सिर्फ जो 20% होल्डिंग है, इस 20% होल्डिंग के आधार पर आप इसको इसका सब्सिडरी कैसे बना देंगे? सर इसके संग ऐड कर देते हैं ना, ऐड कैसे हो जाएगा? ऐड तो सिर्फ यही होगा। पर अगर अकेला वो 60% होल्ड करता तो मैं बोलता कि एक्स लिमिटेड भी गवर्नमेंट कंपनी है। तो यहां पर सिर्फ यही दो ऐड होंगे, इसलिए डेफिनेशन स्टेट करना है, और ये दो ऐड करने से सिर्फ 40% ही आ रहा है, तो यहां पर एक्स लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी नहीं है। बट वाई लिमिटेड जो था वो गवर्नमेंट कंपनी इस कारण से हो गया था क्योंकि वो ओएनजीसी का सब्सिडरी बन गया था, बट एक्स लिमिटेड सब्सिडरी नहीं बना है। और ऊपर से अगर मैं होल्डिंग भी ऐड करूं तो मेरा होल्डिंग ऐड करके 50% हो रहा है सीजी और एसजी का, ओएनजीसी का होल्डिंग ऐड नहीं होगा, लिख देना। रिवाइज कर लो एक बार फिर से देख लो, सोच लो। प्लीज मुझे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं पढ़ाई के दौरान अगर कुछ क्वेरी हो, क्लास के बाद शाम को ऑडियो करके भेज सकते हैं, मैं आपके इस बैच से हूँ या ये पेन ड्राइव में देख रहा हूँ। You can also WhatsApp me your audio queries. Okay, पक्का?
चलिए वेरी गुड, श्योर हैं आप लोग इस चीज को देख चुके हैं सबको ही? ओके, नाउ अब दो तीन चीजें आप ध्यान से सुनेंगे जो मैं आपको बोलूंगा। अब डेफिनेशन में चेंज आया है। This slide is very important slide. Now there are changes in the definition. Change में जो हम लोग पढ़े थे, फुल पेज करिएगा एक बार, वो जो पेड अप शेयर कैपिटल का हम पढ़े थे वो अभी भी वजूद एकदम सही है। चेंज क्या आया है कि कुछ कुछ कंपनीज इक्विटी शेयर्स इशू करती हैं। सर सभी करती हैं, पूरा सुनो, with differential voting rights. Please ध्यान से सुनना, ये नई चीज, अब घबराना मत बिल्कुल भी। आपने सुना है इक्विटी शेयर्स में यूनिफॉर्म वोटिंग राइट्स होता है, एक कॉन्सेप्ट होता है equity shares with differential voting rights, इनमें वोटिंग राइट्स थोड़े अलग होंगे। तो अगर कोई कंपनी इक्विटी शेयर्स इशू करती है विद डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स, समझाते था मीनिंग अभी समझाऊंगा आपको कि नॉर्मली सपोज, अ, एक शेयर पर एक वोट है, डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स वाले जो शेयर्स होते हैं ना उसमें यूजुअली इंफीरियर राइट्स होते हैं, दस शेयर पर एक वोट है। सर अब तुम बोलोगे सर कौन बेवकूफ है जो ऐसे कंपनी का शेयर लेगा। सिर्फ वोटिंग राइट्स देखकर लोग के अलग-अलग माइंडसेट होते हैं। कुछ इन्वेस्टर सिर्फ वोट को देखकर शेयर में इन्वेस्ट नहीं करते, उनको लग रहा है इस कंपनी का मार्केट वैल्यू शेयर्स का बहुत बढ़ेगा आगे, तो लेट अस इन्वेस्ट। और ये कंपनी नॉर्मली अपना शेयर्स देती नहीं है और अभी दे रही है, तो लेट अस इन्वेस्ट। तुम सिर्फ वो वोटिंग राइट्स देखकर रिजेक्शन नहीं कर दोगे। तो यूजुअली क्या होता है कि जो, अ, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स होते हैं, गवर्नमेंट कंपनी, उन लोग डाइवेस्टमेंट जब अपना शेयर्स प्राइवेट पार्टीज को बेचना चाहते हैं तो पब्लिक सेक्टर वाली जो कंपनीज होती हैं वो जब डाइवेस्टमेंट कर रही होती हैं उस समय इस टाइप का कॉन्सेप्ट पिक्चर में आता है कि वो डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स वाले शेयर्स मार्केट में इशू करती हैं। उससे गवर्नमेंट कंपनी को लेआउट, गवर्नमेंट कंपनी को फायदा क्या हुआ कि उन्होंने पैसा भी रेज कर दिया अपने आप को सुधारने के लिए या डाइवेस्टमेंट के लिए उनको फंड्स की दरकार थी, शेयर्स इशू करके पैसा भी आ गया और वोटिंग ज़्यादा बाहर वाले पार्टीज के पास नहीं गया। ये लॉजिक है कि कुछ कंपनीज अभी, अ, बहुत सारे इक्विटी शेयर्स भी लाएंगे with differential voting rights. Sir superior voting rights का कॉन्सेप्ट भी होता है क्या? वो एग्जाम में नहीं पूछेगा, बट मैं आपको बता दूं कि जो अनलिस्टेड स्टार्टअप कंपनीज होता है ना, मैं आपको पढ़ाऊंगा स्टार्टअप कंपनी का कॉन्सेप्ट, जो अनलिस्टेड, जो स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड नहीं है, वो यूजुअली अपने प्रमोटर्स फाउंडर्स को सुपीरियर राइट वाले इक्विटी शेयर्स दे सकते हैं। सुपीरियर राइट्स वाले मतलब नॉर्मल कि अगर एक शेयर है तो दो वोटिंग राइट्स, टू इज टू वन से लेकर टेन इज टू वन तक जा सकते हैं, एक शेयर के लिए दस वोट्स। तो इस सुपीरियर राइट्स वाले जो इक्विटी शेयर्स होते हैं ये अनलिस्टेड स्टार्टअप कंपनीज जो हैं, अनलिस्टेड स्टार्टअप कंपनीज अपने प्रमोटर्स फाउंडर्स को ऐसा मार्केट में देखा गया है दे आर गिविंग एंड वो उनको अलाउड है। पर listed companies can never give superior rights equity shares. Listed जो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट होने के बाद वो नहीं दे सकते। अगर अनलिस्टेड कंपनी लिस्ट होता है, पहले दे रखा था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और उसमें भी बहुत सारे कंडीशंस हैं जो आपको अभी नहीं पढ़ना है मेरे संग।
पर डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स में लॉजिक लिखा, मैं वेट कर लेता हूं, फुल पेज करो, एग्जाम्पल लिखो कि गवर्नमेंट कंपनीज मार्केट में, हिंदी में लिख लो प्लीज, ताकि बाद में भी आपको कोई फ्रेंड अगर पूछे ये इंफीरियर राइट्स कौन लेगा, कौन बेवकूफ़ है जो इंफीरियर राइट्स लेगा, तो आप बता सकोगे कि गवर्नमेंट कंपनी मार्केट में पैसा रेज करना चाहता है ऐसे शेयर्स इशू करके। सिर्फ गवर्नमेंट ज़्यादा करता है, बट नॉर्मल कंपनीज भी मार्केट में की हैं। दो हज़ार छह सात, दो हज़ार छह सात में भी बड़ी बड़ी कंपनीज लाइक पैंटलून्स, जिसमें शॉपिंग करते हो आप जाके, पैंटलून्स रिटेल, गुजरात एनआरई, ऐसी बड़ी बड़ी कंपनीज ने ऐसा इशू किया। इससे फायदा उनको क्या, उनको तो फंड्स की दरकार है, कुछ लोगों के पास सरप्लस फंड्स पड़ा, उनको लगाना है और उनको कंपनी में ग्रोथ दिख रहा है, वो लगा दिए। और हमारे लिए हमारा उद्देश्य क्या है कि बाहर वालों पे हम ज़्यादा अपना वोटिंग डाइल्यूट ना करें, कंट्रोल डाइल्यूट ना करें, तो इसलिए उनको इंफीरियर वोटिंग राइट्स दे दिए। सर ये बैकग्राउंड इतना हम लोग को क्यों दे रहा है? बेटर कॉन्सेप्ट्स के लिए, ताकि आप सिर्फ रटो नहीं, समझ के जाओ। क्योंकि अब क्या आ गया है कि अगर आपकी कंपनी ने, ट्राई टू अंडरस्टैंड, चेंज किया है, गवर्नमेंट कंपनी का डेफिनेशन आज भी पहले वाला यूज होता है, मैंने दोनों दिखाया है, केस ए और केस बी। केस ए जो सिर्फ पहले था, अब अगर आपकी कंपनी में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है कि आपकी कंपनी ने इक्विटी शेयर्स इशू किए हैं विद डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स, तो ऐसे केस में अगर आपकी कंपनी इक्विटी शेयर्स इशू की है विद डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स, तो ऐसे सिचुएशन में याद रखिएगा, ऐसे सिचुएशन में what you have to do, आपको 51% वाला जो स्लैब था वो वोटिंग पावर से कंपेयर करना है कि अगर 51% और more of the voting power CG SG और जो भी था उनके पास अगर 51% ऑफ वोटिंग पावर आप देखोगे, नॉर्मली आप देखते थे 51% और more of paid up share capital, वो अभी भी आप देखोगे, पर अगर क्वेश्चन में लिख दे what will be your answer if this company has issued equity shares with differential shares, तो आपको कैलकुलेशन चेंज हो जाएगा। तो यहां पे जैसे इन्होंने समझाया है कि ये इनकी शेयर कैपिटल थी, ये इनका वोटिंग पावर था, दिख रहा है शेयर कैपिटल 400 लैक्स रुपीस में है, अंडरस्टूड। तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने रहे होंगे, 40 lakh number of shares multiplied by rupees 10 करोगे तब ना 400 वो आ गया। तो 40 लाख शेयर्स में 40 लाख वोट्स था इनके पास। और सपोज आपकी कंपनी ने इक्विटी शेयर्स डिफरेंशियल राइट्स किया ही नहीं है तो ये जीरो है। प्रेफरेंस कैपिटल 400 लाख पेपर में दिया हुआ है, तो पेड अप आ गया 800, तो मुझे 51% ऑफ 800 लाख पहले हम लोग देखते थे, अंडरस्टूड एवरीवन। और वो अगर हमारा ज़्यादा हो जा रहा है तो ऐसे सिचुएशन में हम बोलते थे कि वो गवर्नमेंट कंपनी है। अब यहां पर देखोगे आप, सपोज क्वेश्चन पेपर में दिया हुआ है कि आपका डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स वाले शेयर्स 100 लाख इशूड हैं, इसका मतलब कितना शेयर्स है, 10 लाख शेयर्स, नंबर ऑफ शेयर्स, तो 100 लाख कैसे आया, मल्टीप्लाइड बाय 10 रुपीज, पक्का? पर 10 लाख नंबर है, पर वोटिंग पावर इस बार 10 लाख नहीं होगा, वोटिंग 1 लाख क्यों हो गया? क्योंकि 10 शेयर के लिए 1 वोट, तो यूनिटरी मेथड आता ही होगा। 1 शेयर के लिए 1 बाई 10, तो 10 लाख शेयर के लिए आप जब करोगे तो 1 लाख आएगा। तो 41 lakh is your total voting power. तो मुझे 41 लाख का 51% चेक करना होगा, क्या सीजी के पास या एसजी के पास है क्या। तो ऐसे सिचुएशन में हम फिर बोलेंगे कि वो गवर्नमेंट कंपनी है। तो तुमको एग्जाम में नॉर्मल पुराना डेफिनेशन लिखना है, और अगर पेपर में केस स्टडी में इंफॉर्मेशन में दिया है कि आपकी कंपनी ने equity shares with differential rights issue किए हैं, जो कि यूजुअली इंफीरियर होते हैं, ओके, लिस्टेड कंपनीज तो हमेशा इंफीरियर ही इशू कर सकता है, उसको अलाउड ही नहीं है सुपीरियर वाला। सर आप पढ़ाए थे ना, वो अनलिस्टेड स्टार्टअप कंपनीज के लिए था, वो भी हर अनलिस्टेड कंपनी के लिए नहीं है। फोटो उतार लो, 2 मिनट रिवाइज कर लो, मैं शांत हूं 2 मिनट पक्का। और एक चीज और लिख लेना, lot of relaxations to government companies, बहुत सारे सेक्शंस में रिलीफ है गवर्नमेंट कंपनीज के लिए, या उनके लिए कुछ अलग चीज होती है। Lot of relaxations to government companies, ध्यान से देख लो। Copy this everyone, start doing it everyone. कल शाम को भी हम लोग मिलेंगे, कल शाम को हम लोग थोड़ा लेट मिलेंगे, 6:15 बजे। तो जो लोग फ्री हों कल 6:15 पर भी, आज के बाद भी मोस्ट प्रॉब्ली क्लास होगी, एक बार ऐप में चेक कर लीजिएगा, नोटिफिकेशंस आ जाएगा। कल 6:15 बजे टारगेट कर रहे हैं हम लोग, कल फिर से 6:15 बजे शाम को। तो हैव अ लुक, ये सारी चीज़ें दिखने लगी हैं आपको, एक सोच लो। ये 41 लाख नंबर ऑफ शेयर्स है, और हम लोग, अ, मतलब वोटिंग पावर क्योंकि एक शेयर का एक था, तो 41 लाख का 51% होना चाहिए, तब वो गवर्नमेंट कंपनी के क्लॉज में पड़ेगा अगर equity shares with differential rights issue हुई है तो। पक्का एवरीवन? सर तो हमको फाइनली आंसर क्या लिखना है, लेआउट आंसर में आप दोनों लिखोगे, पहले normal paid up share capital का डेफिनेशन दोगे और फिर आप ये भी समझाओगे। पक्का एवरीवन? सो आज हमने पढ़ा है private company number 1, number 2 public company. उठ जाओ, हार आ रहा हूं कैमरा से। Private company, public company, holding subsidiary, foreign holding, foreign subsidiary covered है because the company here includes body corporate. तीसरा, चौथा गवर्नमेंट कंपनी और उसका अमेंडमेंट। अब क्योंकि यहाँ वर्ड स्टार्टअप आया था, मैं बहुत फ्लो में जा रहा हूं, तो अब मैं यहां पर आपको डेफिनेशन ऑफ स्टार्टअप सिखाना चाहूंगा। तो लेआउट वंस या स्टार्टअप का डेफिनेशन दिखाना चाहता हूं कि स्टार्टअप कंपनी क्या होती है, वरना कई लोग सोच रहे हैं स्टार्टअप कंपनी मतलब बस शुरू हो गई कंपनी, नई कंपनी है। नो, स्टार्टअप कंपनी आप क्या बोलेंगे यहां पर, ये हम लोग अभी समझ लेते हैं। एंड व्हाट इज रिटन कि स्टार्टअप कंपनी सुनते ही मन में ख्याल क्या आता है, सर जो थोड़ा टेक्नोलॉजिकली ड्रिवन कंपनी होती है, जहां पर टेक्नोलॉजी का यूज होना बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, एंड वो स्टार्टअप का स्टेटस 10 साल तक, इनकॉर्पोरेशन के 10 साल तक वो एंजॉय करती हैं।
बहुत सारे रिलैक्सेशन हैं स्टार्टअप कंपनी में हमारे लॉ के लिए, हर जगह इनकम टैक्स में, कंपनी लॉ में। एंड जिसका टर्नओवर इन दसों साल में कभी भी सौ करोड़ क्रॉस ना हुआ हो। पहले ये फिगर कुछ और था, चेंज होता रहता है। आज आप सौ करोड़ मेरे से मुंह से सुन रहे हैं, आज मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, हो सकता है आप कुछ दिन बाद जब सुनेंगे तो डेढ़ सौ करोड़ हो जाए। तो समय समय पर वो चेंज होगा तो एक पॉपअप भेज दूंगा। पर कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है, टेक्नोलॉजिकली ड्रिवन कंपनी हो, प्रोडक्ट या सर्विस कुछ भी देती हो, टेक्नोलॉजिकली ड्रिवन हो एंड टर्नओवर क्रॉस ना करता हो, कितना क्रॉस ना करता हो, सौ करोड़, और दस साल तक वो स्टार्टअप का स्टेटस एंजॉय करेंगे। तो कई लोग होशियारी क्या करना चाह रही है, सपोज एक बड़ी कंपनी टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, ओके, एंड टर्नओवर उसका डेढ़ सौ करोड़ है, तब वो होशियारी अगर कोई ये सोचे मैं अब काम करता हूं अपनी कंपनी को दो कंपनी में स्प्लिट कर देता हूं और अब, अब टर्नओवर कम आएगा और मैं बोलूंगा मैं स्टार्टअप हूं क्योंकि मैं टेक्नोलॉजी ड्रिवन हूं, मेरा टर्नओवर क्रॉस नहीं कर रहा है सौ करोड़। ऐसे नहीं, क्योंकि स्प्लिटिंग अप या रिकंस्ट्रक्शन से अगर कोई कंपनी बन जाती है तो वो स्टार्टअप नहीं मानी जाएगी। तब तो हर आदमी यही करना चाहेगा, ओके, हर आदमी मतलब हर कंपनी ही ये करना चाहेगा। और जो स्टार्टअप्स होते हैं यूजुअली आप देखोगे वो एलएलपी के नेचर में होते हैं या पार्टनरशिप फर्म के नेचर में होते हैं या प्राइवेट कंपनी के नेचर में होते हैं। स्टार्टअप्स पब्लिक कंपनी के नेचर में नहीं बनता है, ठीक है। तो आइए स्टार्टअप का डेफिनेशन एक बार फिर से देख लें। और जैसा मैंने बोला यहां पर वैसा ही लिखा हुआ है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के रूप में, फर्म के रूप में, इंडियन एलएलपी के रूप में। अगर पब्लिक कंपनी बनाओगे तो स्टार्टअप नहीं बना जाएगा। स्टार्टअप के ये तीन फॉर्म्स हैं, तो जिनके पास नोट्स नहीं है वो रनिंग नोट्स लिख रहे होंगे या फोटो उतार लेंगे। One side complete the marking. Turnover does not exceed एक अमाउंट जो पीरियोडिकली चेंज होता रहता है, और ये इनोवेशन और ये सब के लिए है। न्यू प्रोडक्ट या नया service which is driven by technology, okay, और टेन इयर्स तक वो एंजॉय करते हैं। ये भी फिगर्स चाहिए, पहले फाइव इयर्स था, हो सकता कुछ दिन बाद पंद्रह साल कर दे गवर्नमेंट। और जो एंटिटीज आपस में टूट करके या कुछ रिकंस्ट्रक्शन ऑलरेडी एग्जिस्टिंग को अगर आप तोड़ जोड़ के एक नया रूप दे दे और बोले ये स्टार्टअप है, तो वो स्टार्टअप का स्टेटस एंजॉय नहीं कर पाएगा। Is it fine? Full page करो। तो जिनके पास नहीं है वो एक्सटर्नल मोबाइल से एक बार इस इमेज को उतार लीजिए, ताकि आज ही रिवाइज करोगे। मैं तो बोल रहा हूं क्लास खत्म होने के बाद वहीं बैठे रहोगे और रिवाइज करके ही उठोगे। अब बहुत सीरियस होना पड़ेगा आपको। तो स्टार्टअप कंपनी एक नया चीज आपने आज देखा है ध्यान से। Is it fine everyone? पक्का?
तो ऐसे बहुत सारे डेफिनेशंस हम लोग देखते रहते हैं। नाउ चलिए अब थोड़ा मजा करते हैं, थोड़ा रिलैक्स हो जाते हैं, लेआउट वंस। और ये पता है ये डेफिनेशंस जो आप कर रहे हैं ये आपके ऑडिट पेपर को भी इंपैक्ट करता है सीएमए में, सीए में, बिकॉज ऑडिट पेपर में जब हम लोग ऑडिट पढ़ेंगे वहां ये सब सेक्शंस, ये सब वर्ड्स आते हैं, तो unless you know this word private company, public company, holding, subsidiary, startup, relatives, अब नया डेफिनेशन आने वाला है हमारे और आपके बीच में, तो अगर आपका ये नहीं पढ़ा हुआ हो तो आप कुछ समझ ही नहीं पाएंगे, पक्का। तो गवर्नमेंट कंपनी का डेफिनेशन आपके बुक में जहां लिखा हुआ था वहां पे वो लाइन मिसिंग थी कई बुक्स में, डिफरेंशियल वोटिंग राइट्स वाली लाइन, उसको ऐड करना है। जाके मैं वेट करता हूं, एक बार आप गवर्नमेंट कंपनी के डेफिनेशन में जाइए बुक्स के अंदर, जिनके पास बुक्स है, ताकि काम कंप्लीट हो जाए। अभी सेक्शन 2 क्लॉज 45 में आप अपने बुक्स में जाइएगा, बुक्स में वो प्रिंट नहीं हुआ हुआ अमेंडमेंट वाला लाइन, उसको ऐड कर लीजिएगा। दैट अगर company, if a company has issued equity shares with differential voting rights, then 51% of the voting power has to be checked. कि अगर 51% of the voting power, full page करना है एक बार, ये तीन लाइंस जो है ये बुक्स में ऐड कर लेंगे। फुल पेज मैं बोलता हूँ कर ही लीजिए अगर नहीं किया हुआ है, या जो लोग कॉपी में भी मेंटेन कर रहे हैं, these three lines are very important, please copy this, I will wait, मैं वेट कर लूँगा, आप कॉपी कर लीजिए। तो अच्छे अच्छे डेफिनेशंस हम लोग कर रहे थे, पूरा फ्लो में हम लोग चल रहे हैं अभी, the entire flow is going on. Subsidiary company भी क्लियर है, और ये तीन लाइंस एक बुक में अभी का भी कॉपी कर लीजिए, that would be better. Check कर लीजिए जल्दी से। सो टाइप्स ऑफ कंपनीज कर रहे थे, ये कॉन्सेप्ट्स बहुत फंडामेंटल है, लास्ट तक ये आपको पता होना चाहिए। लेआउट, चलिए वेरी गुड। अच्छा कॉपी आपके पास तो स्लाइड है ही, आप बाद में भी कॉपी कर लीजिए, वहां लिख के रखिए प्लीज बुक्स में, जो लोग बुक्स मेंटेन कर रहे हैं। Now comes the next line of attack, that is relatives का डेफिनेशन, कि what do you mean by relative. Relative शब्द के अंदर क्या क्या आएगा। तो लुक हियर, से डेफिनेशन क्यों पढ़ना है हम लोग को, ये डेफिनेशन इसलिए पढ़ना है बिकॉज ये डेफिनेशन आपको पूरे सिलेबस में बार बार काम आने वाला है। तो सेक्शन 2 सबसेक्शन 7, सॉरी क्लॉज 77 की रिलेटिव शब्द अगर आप देखोगे आपकी बुक्स में भी, पीपीटी में तो है, बुक्स में भी एक बार आ जाए। Members of Hindu undivided family, joint family नहीं लिखा है मैंने, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के जो मेंबर्स हैं वो रिलेटिव्स हैं। Husband and wife are relatives, या आपस में जो एक दूसरे से रिलेटेड हैं, जो हमारे शेड्यूल में कंपनीज एक्ट में प्रिस्क्राइब्ड है कि क्या क्या टाइप के रिलेशन को हम रिलेटिव्स मानेंगे। यहां पे जरूर लिख देना different from IT act, income tax act से, इनकम टैक्स एक्ट से डिफरेंट है। वहां भी टीचर आपको रिलेटिव्स का मीनिंग पढ़ाएंगे। उनके रिलेटिव्स के डेफिनेशन और हमारे रिलेटिव्स के डेफिनेशन अलग होते हैं। तो रिमेंबर, इनकम टैक्स एक्ट का डेफिनेशन से अलग है, अभी लिख देना। हर एक्ट के अंदर उस एक वर्ड का डेफिनेशन अलग हो सकता है, होता है इनफैक्ट। तो रिलेटिव्स के अंदर कौन-कौन आएंगे, एक बार फुल पेज देखिए आप, एक लिस्ट को एक बार खुद पढ़िए, फिर मैं आपको थोड़ा ड्रामेटिक स्टाइल से पढ़ा दूंगा। स्टार्ट रीडिंग दिस कि रिलेटिव शब्द के अंदर क्या-क्या आ रहे हैं, एक बार पढ़ लीजिए, ऑब्जर्व कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिए। Father, mother, son, daughter, son's wife, daughter's husband, brother, sister और स्टेप ब्रदर, स्टेप सिस्टर भी कवर्ड है, स्टेप सन भी कवर्ड है। ओके, पक्का एवरीवन देखा आप लोगों ने, अच्छे से देखा, चेक करो। हम्म, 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 मैंने हटाया, एक मिनट। तो जब मैं रिलेटिव शब्द को बोलूं तो उसमें क्या-क्या टाइप के पेपर इंपॉर्टेंट होते हैं, ये हमको देखना बहुत ज़रूरी होगा, ठीक है। So what are, what is considered in the word relatives, ये हम लोग फिर से देख लेते हैं। आइए लेआउट मेरे स्टाइल से देखिएगा ध्यान से, जो मैं दिखाना जा रहा हूं आपको उसको ऑब्जर्व करना है ध्यान से। यहां पे हम देख रहे हैं mister X and Mrs X, एक था लड़का और एक थी लड़की दीवानी। सर गाना गाएंगे आप? नहीं नहीं, संडे है पर गाना गाने का मन नहीं है। Mister X and Mrs X, they are husband wife, are they relatives? Yes. अब सपोज हमको मिस्टर एक्स के रिलेटिव्स का पता लगाना है, ताकि आपको लिस्ट रटना नहीं पड़े, इसमें एक टेक्निक दिखाता हूं। मुझे मिस्टर एक्स के रिलेटिव्स का पता लगाना है, तो अगर मुझे मिस्टर एक्स के रिलेटिव्स का पता लगाना है तो things would move like this. X के फादर मदर, ठीक है सर, एक्स के बच्चे, ओके सर, एक्स के भाई बहन, ब्रदर सिस्टर। ये देखो मेरे संग ड्रॉ करो इस चार्ट को, और ऐसे ही करना, एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी, husband wife. I am not talking about B F G F, I am talking about husband wife, mister X and Mrs X. तो ये एकदम आपके एक्सरसाइज की तरह हो गया है। एक्सरसाइज कैसा कि हाथ ऊपर फादर मदर, हाथ इधर ब्रदर सिस्टर, हाथ नीचे आपके बच्चे। पर देखो एक भी, पहले यहां तक ड्रॉ करो, सीन वन ऐसे पूरा लिखो, सीन वन लिखो, आ, We are finding out, ताकि आप list, we are finding out relatives of Mister X. Scene one बोल के कॉपी करना। We are finding out relatives of Mister X. अरे उठो गांव वालों, जल्दी लिखो। तो हम रिलेटिव्स ऑफ मिस्टर एक्स पता लगा रहे हैं इस तरीके से। अब यहां देखने वाली बात क्या है, ध्यान से सुनना। हम लोग एक्स, मिस्टर एक्स का रिलेटिव पता लगा रहे हैं। यस सर, वो तो दिखा मुझे। हम लोग मिसेस एक्स का रिलेटिव नहीं कंसिडर कर रहे हैं, मिस्टर एक्स का। तो भाई बहन एक्स के हैं, ओके, माता पिता भी एक्स के हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, क्या वाइफ के फादर मदर आपके रिलेटिव हैं मिस्टर एक्स के? क्या मिसेस एक्स की बहना, एक बात बताओ, मिस्टर एक्स है और मिसेस एक्स है, मिसेस एक्स की सिस्टर मिस्टर एक्स की क्या लगी बताइए? वापस सुनो मेरा question YouTube viewers, Mrs X की बहना मिस्टर एक्स की क्या लगी? क्या लिख रहे हैं आप, जल्दी लिखिए। मिसेस एक्स की बहन मिस्टर एक्स की क्या लगी? भाई क्या लिखता है, एक बच्चा लिख रहा है साली। No no no, don't use that word. Mrs X की बहना सिस्टर इन लॉ लगी, बट कोई रिश्ता नहीं होगा, यानी कि सिस्टर इन लॉ भी कवर्ड नहीं है, father mother of Mrs X भी कंपनीज एक्ट में कवर्ड नहीं है, father in law mother in law covered नहीं है। लिस्ट में मैच करो, बुक में जो खुलवाया मैंने। आप मेरी बात समझ रहे हो? क्योंकि एग्जाम में जैसे फादर इन लॉ दिखता है तो आप तो और भावुक हो जाते हैं, नहीं नहीं नहीं, उसके पिताजी का अगर मैं सम्मान ना करूं तो वो मेरा सम्मान नहीं करेगी, मेरा सम्मान ले लेगी, वो तो रिलेटिव है। अरे सिस्टर इन लॉ, साली, आधी घर वाली, ये सब बातों से लॉ नहीं चलता है। तो sister in law, father in law, mother in law, ये सब कोई भी कवर नहीं है। This is scene one. And scene one हम लोग को क्या सिखाया है? सीन वन हमको सिखाया है कि यहां तक अभी हमने देखा ये। अब सीन टू बनाएंगे, वापस से बनाना। मिस्टर एक्स के रिलेटिव्स हम पता लगा रहे हैं, मिसेज एक्स ऑफ कोर्स उसके रिलेटिव है, फादर मदर यहां तक हम लोग बना लिए, ब्रदर सिस्टर भी बना लिए, सन डॉटर भी बना लिए। अब हम लोग इस सीन में क्या नया चीज देखने वाले हैं कि son's wife is covered, daughter's husband is covered. देखा हमने, son's wife and daughter's husband. But now question आपसे ये है, ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर क्या वो कवर्ड है? आपसे क्वेश्चन है, देखता हूं ये नया ऐसे पूरा ऐसे बनाना। सीन टू में मैंने और कुछ ऐड किया है, क्या ग्रैंडफादर ग्रैंड मदर कवर्ड है? ऐसे बनाओ क्वेश्चन, बताओ चैट बॉक्स में मुझे, क्या grandfather and grandmother covered है? अरे इंटरेक्टिव सेशन हो रहा है, यही तो फायदा। अगर आप मेरे से पढ़ेंगे आपको लगेगा ही नहीं कि आप घर पर है। कभी कभी तो मैं गला पकड़ लेता हूँ भाई लोगों का, दीदी लोग को नहीं डांटता हूँ क्यों, प्यार से ही समझ जाती है, सिंसियर है। यस, तो क्या grandfather and grandmother covered है? बच्चा भावुक हो गया, वो नहीं होते तो वो नहीं होते और हम भी नहीं होते। अरे यार यहां पर नहीं कवर्ड है, ये सिर्फ एक जनरेशन ऊपर और एक जनरेशन नीचे जा रहा है। ग्रैंड चिल्ड्रन ग्रैंड चिल्ड्रन भी कवर्ड नहीं है, वैसे रिलेटिव हैं पर ग्रैंड चिल्ड्रन भी चार्ट में कवर्ड नहीं है, याद रखिएगा। Okay, brother and sisters children ये भी कवर्ड नहीं है, दीज आर नॉट कवर्ड का लिस्ट। और जानबूझकर एग्जाम में इन पर ही केस स्टडी देकर आपको फंसा देता है। तो grandfather not covered, grandmother not covered लिख लिया होगा full page. Brother and sisters children not covered, ये ऑब्जर्वेशंस लिखो। इन लॉज नॉट कवर्ड, तो मिस्टर एक्स के रिलेटिव्स मैं बता रहा था। Brother and sisters children not covered, copy कर लेना। Grandfather grandmother not covered, grandchildren नहीं covered, brother and sisters children not covered. तुम्हारी बहन का जो बच्चा है वो तुमको क्या बुलाता है बताओ? कंस मामा ना, याद रखना, तो तुम कवर्ड नहीं हो। ओके, ये चार्ट किस एंगल से बना है वो भी बता दूंगा आपको। तो पहले कॉपी करो कौन कौन से रिश्ते कवर्ड नहीं हैं, इसको अच्छे से कॉपी कर लीजिए। Which relations are not covered, please copy this, please copy कर लीजिए, जल्दी कॉपी कर लीजिए, मैं बैठा हूं। Which relations are not covered, इसको जल्दी ही कॉपी कर लीजिए। Brother and sisters children not covered, grandfather grandmother not covered, पक्का एवरीवन? तो फाइनली आपको पता चल गया लेआउट कि रिलेटिव्स शब्द के अंदर क्या क्या आता है हमारे लॉ में, ये आपको एकदम क्लियर हो गया। अच्छा, स्टेप सन कवर्ड था, step father, step mother, but step daughter देखो लिस्ट में कवर्ड नहीं है, ये इनकी तरफ से भी कुछ भूल रह गई है, थोड़ी दिन में चेंजेस आ जाना चाहिए पक्का। ये एक्चुअली चार्ट इस एंगल से बना है कि तुमको प्रॉपर्टी कौन दे सकता है, फादर मदर देंगे, ऐसे तो ग्रैंडफादर भी देंगे, बट इन लोग जनरेशन को लिमिट कर दिए। तो रिलेटिव्स का जो डेफिनेशन पहले पुराने कंपनीज एक्ट में बहुत बड़ा होता था, this definition is comparatively very narrow. एक बच्चा पूछ रहा है अगर मिसेज एक्स के रिलेटिव्स में पता करो, सेम कॉन्सेप्ट, मिसेज एक्स के माँ बाप, मिसेज एक्स के भाई बहन, बच्चे ऑफकोर्स एक्स और मिसेज एक्स दोनों के हैं, तो उनके सन डॉटर वाला पोर्शन नीचे वाला कॉमन है, तो सब कुछ मिसेज एक्स के एंगल से आप देखोगे। तो इसको एकदम वही बेस कॉपी करना, जिसको, जिसके रिलेटिव को आप पता कर रहे हो उसमें ये फादर मदर का रूल अप्लाई करना, तब कोई कंफ्यूजन होएगा ही नहीं। तो हम लोगों ने अभी अभी डेफिनेशन ऑफ रिलेटिव्स भी देख लिया। ओके सर, सो देखो यहां पर हम लोग डॉक्यूमेंट्स देख रहे थे, डेफिनेशन ऑफ रिलेटिव्स भी वी हैव जस्ट सीन कि there are lot of definitions of relatives जो हमने यहां पर देखा है। नाउ इस रिलेटिव्स के डेफिनेशन के बाद दो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हम और देखना चाहेंगे, दो तीन important definition. One definition is of a very famous word called net worth.
एक बहुत फेमस डेफिनेशन है सेक्शन 2, जिनके पास बुक्स है और जिनके पास कॉपी में मेंटेन हो रहा है वो लिखना। जो फ्लो आज का लिख रहे हो ना, आज का फ्लो कोई बता सकता है मेरे को? मैं हेल्प कर दे रहा हूं जो लोग पहले सोए हुए थे। Private company, holding subsidiary company, public company, government company, अरे पीवीटी लिख लो, पीवीटी कंपनी, एचएस लिख लो, PUB pub company, public, government company, startup. पहले पांच कंपनीज का डेफिनेशन के बाद हम लोग अब कुछ इंडिपेंडेंट वर्ड्स पर आ रहे हैं। रिलेटिव का वर्ड देखा, अब हम लोग नेटवर्थ देखेंगे सेक्शन 2 क्लॉज 57 में, और हम लोग नेटवर्थ के बाद और भी बहुत कुछ देखने वाले हैं। हम लोग टर्नओवर देखेंगे, ये सारे अकाउंटिंग वर्ड्स हैं। नेटवर्थ, टर्नओवर, टर्नओवर का definition is section 2 clause 91। तो बुक वाले लोग पहले बुक में मार्क कर लो और कॉपी में भी आप मेंटेन कर रहे हो sequence of studying. Net worth, turnover लिखा आपने। एंड एक और अनकॉमन uh, डेफिनेशन देखेंगे जो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है पर रीडिंग के लिए हम लोग करना पड़ता है, that is public financial institution, section 2 clause 72। ये वर्ड भी लॉ में पढ़ते वक्त कई बार आएगा, public financial institution, section 2 clause 72। Sir net worth का डेफिनेशन लॉ में क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि कई सेक्शंस में नेटवर्थ वर्ड आता है, एकदम टर्नओवर वर्ड आता है, पीएफआई वर्ड आता है, तो you must know that what is covered in these. तो आइए पहले पीएफआई कर लेंगे, पेज खुला हुआ है, फुल पेज कर दो, तो जिनको फोटो लेना होगा वो फोटो भी ले लेंगे कि पब्लिक फाइनेंशियल, जिन एक्सटर्नली जो मोबाइल से फोटो लेना चाहते हो, तो पब्लिक फाइनेंशियल जिनके पास अभी नोट्स नहीं हो कि पीएफआई के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं वो एक बार हम लोग अभी एनालाइज कर लेते हैं। Start reading it everyone, what things would come inside this word public financial institution. Do it once, जल्दी पढ़ लीजिए। तो पीएफआई में एक लिस्ट आया हुआ है जिससे सिंपल डेफिनेशन लिखो, don't learn word to word, आपको नाम देख लेना है कि ये पीएफआई है, कॉपी कर लो। LIC, IDFCI full form book में लिखा हुआ है, these are PFI, UTI, general insurance companies Roman 4 के अंदर आ रहा है, And such other institutions जो गवर्नमेंट आरबीआई के परामर्श से कई बार उसको करता रहता है कि और किस किस इंस्टीट्यूशन को कवर किया जाए। एंड यूजुअली नोटिफाई करने के पहले वो दोनों में से एक चीज़ देखना चाहती है, any of the two conditions, या तो वो किसी सेंट्रल या स्टेट एक्ट के अंदर बने हो वो इंस्टीट्यूशन, या वहाँ पर 51% और more of the paid up share capital government के पास हो, सी जी, एस जी और सम कॉम्बिनेशंस। तो ये जो डेफिनेशन है ओनली रीड वंस, मतलब you don't have to learn. बाकी में क्या होता है, केस स्टडीज आते हैं, इस पर केस स्टडी नहीं आता, ये कुछ नाम है जो आपको पता होना चाहिए। अगर पेपर में कभी आ जाए कि यूटीआई से लोन ले रखा है तो तुम्हारी घंटी बजेगी कि UTI is a public financial institution. Sir घंटी क्यों बजाना है? क्योंकि वहां लॉ में कुछ लिखा रहेगा कि अगर आपने पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लोन ले रखा है तो ये ये चीज़ का ध्यान देना चाहिए। तो please write down that these are the list of PFIs। जो लोग के पास नोट्स नहीं है तो सीजी और आरबीआई मिलके समय समय पर और भी लोगों को यहाँ पर और भी एंटिटीज को नोटिफाई कर सकते हैं अगर दोनों में से any one of the two conditions are satisfied. तो हम लोग पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के डेफिनेशन को अभी देख रहे थे। अब हमें नेटवर्थ में जाना है एंड टर्नओवर पे जाना है। टर्नओवर बहुत सिंपल है, layout. Turnover definition is very simple because वहां पे टर्नओवर का मतलब है जो टर्नओवर हम रिकॉग्नाइज करते हैं पीएल अकाउंट में, वो टर्नओवर की बात हम लोग कर रहे हैं। The turnover is a very simple word कि जो यानी अक्रूअल बेसिस पर जो भी टर्नओवर आता है that is the turnover we are talking about. लिख देना टर्नओवर का डेफिनेशन में, टर्नओवर जो भी अक्रूअल बेसिस पर revenue recognised in PL account को हम टर्नओवर बोलते हैं। Section two sub clause, sorry section two clause 91। So turnover शब्द का मतलब क्या है? जो टर्नओवर हम अक्रूअल बेसिस पर रिकॉग्नाइज करते हैं। Net worth, this definition is very useful. तो यहां पर आपको ये but in big questions, in big practical questions या केस स्टडीज जो एमसीक्यू वाले में कई बार आपको कुछ एनालिटिकल चीज दे सकता है। तो डेफिनेशन भी पूछता नहीं है द डिफाइन नेटवर्थ। हाँ, स्मॉल कंपनी, फॉरेन कंपनी, ये सब government company, sorry private public, ये आपको केस स्टडी के अंदर आ सकते हैं, पर नेटवर्थ, डिफाइन नेटवर्थ नहीं पूछेगा। But you must know accounts में भी नेटवर्थ बोलते हैं, मुंह पे आता है sir paid up share capital, reserve, surplus, यही बोलते हैं। तो आइए यहां पर नेटवर्थ शब्द के अंदर चार कौन सी चीजें ऐड हो रही है। पेड अप शेयर कैपिटल, जो भी रिजर्व्स प्रॉफिट से क्रिएटेड हो वो ऐड हो रहा है, जो भी रिजर्व्स प्रॉफिट से क्रिएटेड हो, ध्यान से देखो जो लोग क्या नहीं है लिख भी रहे होंगे। सिक्योरिटीज प्रीमियम का बैलेंस भी नेटवर्थ में होगा, पीएल क्रेडिट बैलेंस है तो ऐड होगा, पीएल डेबिट बैलेंस है तो लेस होगा। लेस और क्या क्या करना है, यहां से यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि यहां से आप लेस करोगे इसका अक्यूमुलेटेड लॉसेस अगर कोई है तो वो आपको लेस करना है। उसके अलावा deferred expenditure and miscellaneous expenditure not written off, ये सब अकाउंट्स में आपने सीखा होगा। पर ये एडजस्टमेंट्स अगर आप देखोगे नहीं ना तो वहां एग्जाम में आप घबरा सकते हो नेटवर्थ के कैलकुलेशन को करते वक्त। तो did you understand net worth शब्द के अंदर paid up share capital, reserves out of profit, securities premium, PL plus minus, less accumulated losses, deferred expenditure, miscellaneous expenditure not written off, ये याद रहेगा आपको। पर क्या इग्नोर कर देना, मैंने इसे इग्नोर, इसका मतलब क्या हो रहा है, वो इंफॉर्मेशन दिया रहेगा पेपर में, रिवैल्यूएशन रिजर्व, कई लोग उसको ऐड कर देते हैं, उसको इग्नोर कर दो। अगर ये लिखा हो reserves is 100, out of that revaluation is 20, reserves out of profit is 80, तो मैं आपको बोलूंगा सिर्फ 100 में से माइनस कर देना रिवैल्यूएशन रिजर्व। पर अगर अलग ही दिया हुआ है तो उसको इग्नोर कर दो with note that they are not considered. Write back of depreciation, so ये क्या चीज होता है, जैसे वो आप अकाउंट्स टीचर पढ़ाएंगे, गाइडेंस नोट्स होता है कि जैसे जैसे रिवैल्यूएशन रिजर्व कम होता रहता है आपको डेप्रिसिएशन राइट बैक करना पड़ता है। और अगर कोई अमेलगमेशन हुआ है और कोई कैपिटल रिजर्व हुआ है ड्यूरिंग अमेलगमेशन, अगर कोई कैपिटल रिजर्व अराइज हुआ है वो भी इग्नोर कर दीजिए। तो revaluation reserve is not taken in the net worth, it is ignored. तो ये अकाउंट्स टीचर आपको ऑफकोर्स अमेलगमेशन का कैपिटल रिजर्व और राइट बैक पढ़ाएंगे, पर मैंने मेंशन कर दिया है these are ignored. I am not saying subtract, subtract करोगे अगर वो रिजर्व्स में इंक्लूडेड हैं तो, otherwise these things are ignored in our calculation purposes. तो ये नेटवर्थ का डेफिनेशन और टर्नओवर का डेफिनेशन एंड पीएफआई का डेफिनेशन, तीनों डेफिनेशन क्लियर है सबको को? श्योर एवरीवन, पक्का एवरीवन? ध्यान से देखो। अब एक डेफिनेशन मैं करवाऊंगा सेक्शन 3, जो अमेंडमेंट हो गया था, बहुत बड़ा एक अमेंडमेंट आया था बजट के बाद, फरवरी 2021 में अमेंडमेंट हो गया था। तो ओपीसी आपको सबको पता है, OPC is a private company, लिख लेना इसको अच्छे से कि ओपीसी एक प्राइवेट कंपनी की तरह है। और ओपीसी में याद रखना only a natural person can form OPC, यानी कि एक कंपनी ओपीसी नहीं बना सकती। ओपीसी में शेयर होल्डर एक ही होगा एंड एक नेचुरल पर्सन, इंडियन सिटीजन होगा, अच्छा रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा, ये सब दिख रहा है आपको। तो ये सब जो क्लॉजेज हैं ये चेंजेस हो गए हैं फरवरी 21 के बाद, फुल पेज। इवन आप रेसिडेंट नहीं हैं तो भी आप ओपीसी बना सकते हैं, याद रखिएगा। सर क्या बोला, इतना गजब बात। Yes, please write down, even if you are not a resident you can make OPC now. तो ये बहुत बड़ी चीज आई है।
Whether resident in India और नॉट, हाँ इंडियन सिटीजन होना जरूरी है, पर रेसिडेंट और नॉट तो भी आप ओपीसी बना सकते हैं। और ओपीसी का जो डेफिनेशन या 182 डेज पहले बोलते थे वो एटलीस्ट 120 डेज हो गया है अब। बट उसके लिए आपको देख के भी फायदा नहीं है, बिकॉज ये डेफिनेशन चेंज क्यों तो किया उन्होंने 120 डेज का slab. Even if you are not a resident you can still form OPC. अगर आप रेसिडेंट नहीं हैं तो भी आप ओपीसी बना सकते हैं। तो ओपीसी एक प्राइवेट कंपनी है जिसमें हम लोग बोलते थे कि इसका जो मेंबर है उसको Indian citizen and resident of India होना पड़ेगा। अब रेसिडेंट नहीं होगा तो भी प्रॉब्लम नहीं है। Even if not a resident he can form OPC. अगर वो रेसिडेंट नहीं है तो भी वो ओपीसी बना सकता है। रिमेंबर दिस, पक्का कि ओपीसी आप बना सकते हैं even if you are not a resident. This is a big change. लिखो अच्छे से प्लीज, ये बहुत बड़ा चेंज है जो नवंबर दिसंबर 2021-22 वाले बच्चों के लिए था। जो लोग जून 2021 में एग्जाम दे रहे थे उनके लिए नहीं था, बट 21 नवंबर दिसंबर ऑनवर्ड्स 22 23 अब जब भी आपकी एग्जाम है ये नया चीज आपको पढ़ के जाना है। और एक कॉन्सेप्ट होता था कि वॉलेंट्री कन्वर्जन ओपीसी नहीं करवा सकता है 2 साल तक इनकॉर्पोरेशन के लिए, वो भी हट गया कि आप ओपीसी बने हैं, अब अपने आप को कन्वर्ट करना चाहते हैं कोई दूसरे कंपनी में तो 2 साल बाद ही कर सकते हो, वो हट गया है। तो लिखना चाहिए प्रोहिबिशन, वन पर्सन कंपनी का कॉन्सेप्ट बाहर से कॉपी किया गया, मैं रीजन बताऊंगा इसका आपको। Prohibition for voluntary conversion, prohibition for voluntary conversion for first 2 years after incorporation has been removed now. Remove कर दिया गया है, ये जो प्रोहिबिशन है इसे रिमूव कर दिया गया है। अब आप 2 साल के बाद भी कन्वर्ट, पहले भी सॉरी 2 साल के पहले भी कन्वर्ट करा सकते हैं। This is a very interesting thing. Prohibition for voluntary conversion has been removed. और एक चीज कि अगर कोई ओपीसी की पेड अप कैपिटल 50 लाख या average annual turnover of 3 years 2 crore cross हो जाता था तो उसको कंपल्सरीली कन्वर्ट करना पड़ता था ओपीसी में, वो भी हट गया है। That is removal of the limits for compulsory conversion. OPC को अपना स्टेटस खोना पड़ता था, वो स्टेटस अब उसे नहीं खोना पड़ेगा। मैं वापस रिपीट करूंगा, एक बार लिख लो।
अब ये सब लिमिट्स विमिट्स जो पहले होते थे वो सब फॉलो नहीं करने की दरकार है। यानी ओपीसी चैप्टर पढ़ाने के समय अब टाइम बहुत कम लगेगा क्योंकि सब हटा ही दिया ना लेआउट वंस। तो मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, तो ओपीसी में हु कैन इनकॉर्पोरेट ओपीसी, जब हम ये पढ़ते हैं तो याद रखिएगा a natural person who is an Indian citizen, second point, age of majority of course, ये एक पॉइंट और होता है, एज ऑफ मेजॉरिटी भी होना चाहिए। And even if he is not a resident, resident और non resident, NRIs can also form OPC. Basically हमें फॉरेन इन्वेस्टर से बहुत पैसा टानना है, इसलिए ये अमेंडमेंट आया, एनआरआईज के पास से पैसा टानना है, इसलिए ये amendment has been brought into picture. Okay, दो साल तक ओपीसी अपना स्टेटस कन्वर्ट नहीं कर सकता था पहले इनकॉर्पोरेशन से, वो हट गया, अब दो साल के पहले भी कन्वर्ट कर सकता है। सपोज किसी को ओपीसी बने हुए पांच साल हो गए, तो उसमें एक नियम था पांच साल से तुम ओपीसी चल रहे हो, पर अगर उन पांच सालों में अगर तुम्हारा कभी paid up share capital पचास लाख क्रॉस कर जाए नंबर वन, या तुम्हारा उन पांच सालों में हम देखेंगे पिछले तीन सालों का एवरेज टर्नओवर अगर आपका क्रॉस कर जाए दो करोड़, तो आपको कंपल्सरी कन्वर्जन कराना पड़ता था। एक क्वेश्चन आता था एग्जाम में, वो क्वेश्चन हट गया कि removal of the limits for compulsory conversion, यानी कि वो जो कंपल्सरी कन्वर्जन के लिमिट्स थे वो अब रहे ही नहीं। इससे मेरे को याद ही नहीं होता था पहले कि when the paid up capital crosses fifty lakhs और the average of the last three years turnover crosses two crore, वो हट गया। पक्का एवरीवन? यहां तक कि एक प्राइवेट कंपनी जब ओपीसी में कन्वर्ट होती थी तो बोला जाता था शर्त है कि उस प्राइवेट कंपनी का पेड अप कैपिटल पचास लाख क्रॉस नहीं हो, टर्नओवर दो करोड़ क्रॉस नहीं हो, वो भी हट गया। यानी कि अब कोई बंदिशें नहीं, ओपीसी को बहुत रिलैक्स किया है। पक्का एवरीवन? तो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, ओपीसी एक प्राइवेट कंपनी के नेचर में होती है, ओपीसी कभी पब्लिक कंपनी के नेचर में हो ही नहीं सकती। इनके नाम के एंड में जैसे प्राइवेट लिमिटेड लिखा रहता है और नीचे लिखा रहता है ब्रैकेट में वन पर्सन कंपनी। और एक चीज और लिख दो, एक चीज नोट कर देना अच्छे से, lot of relaxations to OPC. OPC को भी आप देखोगे फाइनल लेवल तक बहुत सारे रिलैक्सेशंस ओपीसी को भी मिलते हैं। और ऐसे भी प्राइवेट कंपनी के नेचर में तो automatically it gets lot of relaxations. Is it fine everyone? तो ओपीसी के बारे में आप जब मैं क्लास एक करवाऊंगा आपको तो उस क्लास में अब आप देखोगे बहुत सारा चेंजेस नजर आने लगेगा। कंपल्सरी कन्वर्जन का कॉन्सेप्ट हट गया, प्राइवेट कंपनी जब ओपीसी में कन्वर्ट होती थी तो भी शर्तें होती थी कि उसकी पेड अप कैपिटल क्रॉस ना हो, वो भी हट गई। Remember this, okay. February 2021 में स्मॉल कंपनी का डेफिनेशन भी चेंज हुआ था, हम लोग उसको अलग क्लिपिंग में करेंगे। Paid up capital पचास लाख स्मॉल कंपनी का क्रॉस नहीं होना चाहिए। स्मॉल कंपनी एक प्राइवेट कंपनी है सर, ओपीसी भी प्राइवेट कंपनी है, यस। तो स्मॉल कंपनी और ओपीसी में, ओपीसी भी एक प्राइवेट कंपनी है और उसके भी paid up capital, small company का जो पेड अप कैपिटल है, पहले बोलते थे पचास लाख क्रॉस नहीं होना चाहिए एंड टर्नओवर जो है उसका दो करोड़ क्रॉस नहीं होना चाहिए, पर अब क्या हो गया है, पेड अप कैपिटल उसका दो करोड़ क्रॉस नहीं होना चाहिए प्राइवेट कंपनी का, एंड टर्नओवर बीस करोड़ क्रॉस नहीं होना चाहिए। तो ये सब चेंजेस 2021 में आया था ताकि more companies can breathe easily, ease of doing business के लिए चेंजेस आया था। ये हम लोग करेंगे। स्मॉल कंपनी की क्लिपिंग अलग होती है। तो आप लिखा ओपीसी अमेंडमेंट्स, जहां आप शीट मेंटेन कर रहे हैं वहां आपने लिखा होगा ओपीसी का अमेंडमेंट हमने डिस्कस किया है। Did you write this OPC amendment? OPC amendment जरूर लिख लो, क्योंकि उसमें लोग वरना पुराना पास्ट एग्जाम क्वेश्चन का आंसर्स पढ़ेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। तो जिनकी एग्जाम दिसंबर 21 में थी, नवंबर 21 में थी या 22 में, उनके लिए ये है। जो पहले वाले बच्चे होते थे मई जून 21 के लिए, उनको ये ओपीसी और स्मॉल कंपनी का अमेंडमेंट नहीं पढ़ाया जाता था। Now very famous definition, that is KMP का डेफिनेशन करने वाले हैं हम लोग अब after OPC. Government company, small company मैंने टच कर दिया अमेंडमेंट, उसको अलग क्लिपिंग आपको दूंगा। Now the next definition is of small, uh, KMP, key managerial personnel. ध्यान से देखो, सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 51। मैं आपको एक टाइम देता हूं, एक बार आप इसको पढ़िए और अब प्लीज बुक में भी सेक्शन 2 क्लॉज 51 खोल लीजिए, full page once, let them read, पढ़ना शुरू करिए एक बार, प्लीज डू इट। एक एक क्लॉज पढ़ो एक बार, मैं आता हूं जल्दी। तो आज हम लोग टाइप्स ऑफ कंपनीज पढ़ रहे थे, और भी कुछ कुछ हैं, डॉर्मेंट कंपनी बोल के भी हैं, they are very simple. Section 8 company बोल के है, वो भी बहुत सिंपल है। फॉरेन कंपनी है, आज छोटे छोटे डेफिनेशंस और भी हैं अभी। चलिए, very good layout. So KMP, key managerial personnel, इन पर बहुत जिम्मेदारियां होती हैं, बहुत सारी लाइबिलिटीज भी आ जाती है। तो की मैनेजेरियल पर्सनल के अंदर कौन-कौन आता है, ये लिस्ट आपको बहुत क्लियरली है। मैनेजिंग डायरेक्टर, मीनिंग समझाऊंगा, मैनेजर, इनके डेफिनेशंस अलग से समझाऊंगा आपको। कंपनी का जो सीएफओ होता है, जो मेन फाइनेंशियल ऑपरेशंस के लिए इंचार्ज होता है, CFO, chief executive officer, whole time director, company secretary, mind you it's not chartered accountant. मैं तो दोनों हूं, सीए भी हूं, सीएस भी हूं। तो मैं अगर किसी कंपनी में एम्प्लॉयड हूं एज अ सीएस तो मैं उसका केएमपी कहलाया जाऊंगा, सीएस। ओके, तो सीएस भी केएमपी के लिस्ट में है, बट दुर्भाग्यवश अभी तक chartered accountants and cost accountants are not covered in the definition of KMP. Such other officer लिखा हुआ है, और भी दूसरे ऑफिसर्स जो होल टाइम डायरेक्टर से एक लेवल नीचे के हों, बस एक ही लेवल नीचे वाले जो हों, तो होल टाइम डायरेक्टर से, ट्राई टू अंडरस्टैंड, ये होल टाइम डायरेक्टर्स है, उससे एक लेवल नीचे वाले जो डायरेक्टर्स होते हैं वो भी होल टाइम डायरेक्टर से एक लेवल नीचे वाले जो हैं officers one level below, only one level below the whole time directors, अगर, अगर उनको बोर्ड ने केएमपी के रूप में नियुक्त किया है तो वो भी केएमपी होंगे। क्योंकि ऊपर हम लोग क्या पढ़ रहे थे, सीईओ, सीएफओ, याद हो रहा है, तीन सी से, CEO, CFO, CS, MD, whole time director and officers. ऐसे डायग्राम याद रखना, officers one level below the whole time director. अच्छा, हर officer one level below the whole time director KMP नहीं होता है। मेरी बात वापस सुनो, हर officer one level below the whole time director KMP नहीं है। सर यही तो बोला ना आपने, officer one level below the whole time director. Officers one level below the whole time director जिनको who are designated as KMP by the board. ये लाइन मिस मत करना आंसर में। जब तुम लोग बोलते हो ना हम लोग अपना वर्ड्स में लिखना चाहें, तुम तो लिखेगा officers one level below the whole time director. No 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 no, याद रखिएगा मैं घर आके पिटाई करूंगा भाई लोग। अगर आप ये लिखेंगे तो जीरो मिलेगा। Officers one level below the whole time directors who are designated as KMP by the board. अब आप पूछते हैं सर ऐसे कौन से ऑफिसर्स हैं, ये आपके बुक्स में मिल गया होगा तो मैं डिक्टेशन नहीं दे रहा हूं। सेक्शन 2 क्लॉज 51 में ये लाइन थी। तो one level below the whole time director के एग्जाम्पल्स यहां दिए हुए हैं। Usually these type of full page ones, these type of officers are designated as KMP. Line बहुत इंपॉर्टेंट थी, they are designated as KMP by the board. These type of officers, one level below the board, that is KMP. तो यहां क्योंकि वर्ड आया ना अभी मैनेजिंग डायरेक्टर और मैनेजर, तो मैं आपको मैनेजिंग डायरेक्टर और मैनेजर का एग्जाम, डिविजनल हेड मतलब हो गया functional head, production manager, finance manager. तो सेक्शन 2 क्लॉज 53 में एमडी है, सॉरी मैनेजर है, ये मैनेजर का हो गया। एंड सेक्शन 2 क्लॉज 54 में एमडी है। तो we'll go to those definitions, क्योंकि यहाँ वर्ड आए थे एमडी मैनेजर। मेरा सीक्वेंस कॉन्सेप्चुअली दिया है मैंने, गवर्नमेंट ने बहुत गंदे तरीके से एडजस्ट किया। तो जैसे स्टार्टअप आता है मैं स्टार्टअप में चला जाता हूँ, जैसे सब्सिडरी आने वाला होता है तो पहले वो पढ़ा के फिर पब्लिक कंपनी पढ़ा रहा हूँ। तो जैसे यह एमडी शब्द आया है तो मैं अब आपको एमडी और मैनेजर का डेफिनेशन समझाऊंगा सेक्शन 2 क्लॉज 54 एंड 53 में। तो अपने अपनी किताबों में आप चले जाइए और कॉपी जो मेंटेन कर रहे हैं वहां लिखिएगा that definition of MD and manager was done, section 2 clause 53, section 2 clause 54। क्योंकि केएमपी शब्द के अंदर ये शब्द आया ना मैनेजिंग डायरेक्टर, आपने कई बार सुना होगा, या जनरल मैनेजर, तो we need to know both of these that MD and manager शब्द के अंदर क्या आता है। तो आइए अब हम चलते हैं एक डेफिनेशन करने के लिए सेक्शन 2 क्लॉज 53 एंड 54।
अच्छा, ये KMP का डेफिनेशन था, देखिए बुक्स में आपको इस टाइप के अंदर, ओ बुक्स में यहाँ पे था one level below the directors कर देना, बिलो द बोर्ड लिखा हुआ था, बिलो द डायरेक्टर्स। एंड इसमें एक लाइन था not more than one level below the directors, और ये लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कैसे डायरेक्टर्स, होल टाइम डायरेक्टर्स एक लेवल नीचे वाले, एंड, uh, मोस्ट इंपॉर्टेंटली यहाँ पर एक चीज़ देखना है, वो designated as KMP by the board, यानी कि उनका बोर्ड के द्वारा KMP के रूप में वो अपॉइंट हुए हों। तो ये चीज़, और one level below the directors कर लो बुक में, जिनकी बुक्स में बिलो द बोर्ड लिखा हुआ था। Is it fine? अब आइए, ये आपका वेट कर रहा है, दो बहुत फेमस डेफिनेशंस हैं, एमडी एंड मैनेजर। तो आइए इसको हम लोग एनालाइज करते हैं। ये मैनेजर जब मैं बोलता हूँ, ये कम किसी, आ, डिपार्टमेंट के मैनेजर्स नहीं है, this is top level manager, manager of the company, not departmental managers. लिख लेना, this is top level manager, not department managers. क्या बोलेंगे, प्रोडक्शन मैनेजर या फाइनेंस मैनेजर, ये उनकी बात नहीं हो रही है। I am talking about the top level manager. ये सारे डेफिनेशंस आपको आज ही पढ़ने होंगे। Start reading everyone. The definition is managing director and manager. ये दोनों को आप रीड करिए, फिर हम लोग इंटरप्रेट करेंगे। पहले एमडी पढ़ते हैं, चलिए स्टार्ट रीडिंग, पढ़ना शुरू करिए। तो हम लोग टाइप्स ऑफ कंपनीज कर रहे थे, तो एमडी मैनेजर के बाद कुछ और भी हम लोग कर लेंगे। That will help us to complete the entire agenda. Associate and investor company भी हम लोगों को करना है, तो ऑलमोस्ट सारा एजेंडा हमारा एक बार का ओवर भी हो जाएगा। तो स्टार्ट रीडिंग एवरीवन, पढ़ना शुरू करिए। स्टार्ट रीडिंग, पढ़िए प्लीज। चलिए रेडी एवरीवन? तो यहाँ क्या देख रहे हैं हम लोग, एकदम ध्यान से सुनिएगा। Managing director is a director, क्योंकि अगर आप डायरेक्टर नहीं है तो आप एमडी भी नहीं हो सकते। तो managing director is a director, okay, जो या तो आर्टिकल्स में लिख देते हैं या अग्रीमेंट हुआ है कंपनी के संग, या आप एक रेजोल्यूशन पास किए हैं जनरल मीटिंग में या बोर्ड के द्वारा, तो इन्हें कैसे कैसे अपॉइंट किया जा रहा है आप देख रहे हैं। मेन चीज जो है एमडी हैज, मेरे संग संग देखना जो लोग कॉपी मेंटेन कर रहे हैं या रनिंग नोट्स लिखने में, अ, इच्छुक रहते हैं, MD has substantial powers of management. ये शब्द मिला आपको, इस शब्द का मतलब है कि ऐसे इंपॉर्टेंट पावर्स एमडी ले सकता है जो नॉर्मल डायरेक्टर्स नहीं ले सकता था। सर इसके एग्जाम्पल दीजिए, अभी देता हूं थोड़ी देर में।
पर कुछ चीजों को सब्सटैंशियल पावर्स नहीं माना गया है। तुमको एग्जाम में कंफ्यूज कैसे करेगा? Mister Mukherjee is the director of the company, Mister Mukherjee signs the cheque, Mister Mukherjee accepts the bill of exchange, Mister Mukherjee endorses bill of exchange, is he MD? और आप भावुक हो जाएंगे। चेक साइन करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉमन सील अफिक्स करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने क्लियरली स्पेसिफिकली लिख दिया following are not substantial powers. पढ़ के देखो, these are, uh, administrative acts of routine nature when so authorized by the board, like power to affix the common seal. Common seal वैसे ऑप्शनल होती है, हर कंपनी को रखना जरूरी नहीं है, पर अगर आपने र-, रखा है तो कुछ कुछ डॉक्यूमेंट्स में लगाना फिर कंपलसरी हो जाता है। हम लोग पढ़ेंगे भविष्य में। Power to endorse and draw any cheque, any negotiable instrument, signing share certificate, registration of transfer of shares और के लिए डायरेक्शंस देना। ये लिस्ट याद होना चाहिए आपको, क्योंकि केस स्टडी में यही आता है फाइनल लेवल तक, बच फाउंडेशन में भी आता है, इंटर में, फाइनल में, सब में ये केस स्टडी आया हुआ है कि एमडी वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे पांच छह पावर्स देकर आपको भावुक कर देगा, पर जिसका डेफिनेशंस वाला क्लास किया हुआ है उनको याद रहेगा कि निम्नलिखित पंक्तियां लेखक ने हटा दी है सब्सटैंशियल पावर से। मैं हिंदी टीचर नहीं हूं, बता रहा हूं कि ये चीजें सब्सटैंशियल पावर्स नहीं है। सर एग्जाम्पल दीजिए ना। अब मैं आपको एग्जाम्पल दूंगा आज कि what do you mean by substantial powers. Substantial powers का क्लासिक एग्जाम्पल सुनो, बाद में बुक में लिख भी लेना। एक, एक एग्जाम्पल जो मेरे माइंड में आ रहा है, सपोज कंपनी में बजट बनाया जाता है, you know what is budget, इस साल हम ये खर्चा करेंगे, ऐसा ऐसा हमारा प्लानिंग है, तो एक बजट बना है, तो बजट कंपनी का सपोज फिक्स्ड हो गया, इस साल खर्चा है सपोज दस करोड़ का। ये बोर्ड कर रहा है डिसीजन, ये जो बजट बनाने का जो डिसीजन है ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का है। Now what is MD's power कि अब ये बजट का एलोकेशन कि किस हेड में कितना जाएगा, ये सब्सटैंशियल पावर, ये बजट को इंप्लीमेंट कब करना है, कौन सा खर्चा कब करने का इनिशिएटिव लेना है, ये डिसीजंस एमडी ले सकता है। This can be one of the important substantial powers. Are you understanding कि बजट कलेक्टिवली बोर्ड ने बना लिया, डिसीजन ले लिया, पर बजट का एलोकेशन, अपोर्शनमेंट, कहां पर क्या खर्चा होगा, कब होगा, वो डिसीजंस एमडी ले सकता है, because MD has substantial powers of management. याद रहेगा? एग्जाम्पल लिखो, budget allocation, execution of the budget, ये एमडी के पास इस टाइप के पावर्स होते हैं। तो this can be one of the substantial powers. तो मैनेजर के डेफिनेशन में अगर आप देखोगे, manager may be an director, may not be a director. कैसे पता चला? Sir manager is an individual. अच्छा, मैनेजर एंड एमडी में कॉमन चीज क्या बताओ, दोनों ही क्या माने जाते हैं? केएमपी माने जाते हैं, डेफिनेशन में हमने देखा था। यस और नो?
तो manager means an individual, manager means an individual जो बोर्ड के अंदर रहकर बोर्ड डायरेक्शंस देता रहता है उसको, उनके सुपरविजन छत्र छाया में, जो कंपनी का होल ऑफ द अफेयर संभालता है। इसका मतलब भी बेसिकली सब्सटैंशियल पावर्स का, यानी सारे इंपॉर्टेंट डिसीजंस मैनेजर लेता है। ओके एवरीवन, सेम टाइप की डेफिनेशंस है। सर आ, एक बात बताइए, एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मेरे एक स्टूडेंट को आईआईएम बैंगलोर में पूछा गया था, उसने सीवी में अपना सीएस कंप्लीट भी लिख दिया था, तो उसको कंपनी लॉ का क्वेश्चन पूछ लिया। तुम लोग भी लिखो, तुम्हें तुम्हें भी पूछेगा जब तुम एमबीए भी करने जाओगे। Can a company have the position of full page of MD and manager simultaneously? क्या किसी कंपनी में एमडी एंड मैनेजर के पोस्ट, यानी एक कंपनी एमडी भी रखा है और एक जनरल मैनेजर भी रखा है, क्या रख सकता है? Can a company have the position of a MD and manager simultaneously? ध्यान से देखो, क्या एक कंपनी एमडी एंड मैनेजर का पोस्ट साइमल्टेनियसली रख सकती है? सोचो प्लीज, क्या एक कंपनी एमडी एंड मैनेजर का पोस्ट साइमल्टेनियसली रख सकता है? आंसर होगा नो, अलाउड नहीं है हमारे कंपनी लॉ में। आप एमडी एंड मैनेजर का पोस्ट साइमल्टेनियसली नहीं रख सकते, याद रखिएगा, भविष्य में पढ़ोगे that you can not have, लिख लो, the post of MD and manager simultaneously, allowed ही नहीं है। आप ये दोनों पोस्ट एक साथ नहीं रख सकते। जिस कंपनी में एमडी है वहां जनरल मैनेजर का पोस्ट नहीं होगा, जहां जनरल मैनेजर है वहां एमडी का पोस्ट नहीं होगा। So a company can not have the post of MD and manager simultaneously. अच्छे से लिख लीजिए, ये अलाउड नहीं है हमारे लॉ में। This is not allowed. A company can not have the post of MD and manager simultaneously. ये सेक्शन एक दिन आप पढ़ोगे भविष्य में कभी, सेक्शन 196, लेआउट वंस, सेक्शन 196 में लिखा हुआ है नॉट अलाउड, फर्स्ट सबसेक्शन में। नहीं सर, मेरे भैया जब आते हैं दिवाली में मुंबई से, मेरे भैया बताते हैं, आ, उनके कंपनी में एमडी भी हैं और मेरे भैया जो हैं वो कंपनी के फाइनेंस मैनेजर है, उनका तो प्राय झगड़ा चलता है एमडी से। सर क्या बुकिश ज्ञान आप पढ़ा रहे हैं, प्रैक्टिकली सर होता है कंपनी में मैनेजर एंड एमडी दोनों होता है। तुमने क्या बोला, तुम्हारे भैया क्या है? Finance manager, production manager. I am talking about the top level general manager. हाँ सर, भैया का जनरल मैनेजर का ही पोस्ट है, केबिन में गया था, धीरे से ब्रैकेट में लिखा होगा प्रोडक्शन।
तो आई एम टॉकिंग कि top level manager and MD दोनों नहीं होंगे। आपके कंपनी में एमडी है, प्रोडक्शन मैनेजर, फाइनेंस मैनेजर वो हो सकता है, but MD and general manager दोनों आपके कंपनी में साइमल्टेनियसली नहीं हो सकता है। याद रखना इस चीज को। तो एमडी एंड मैनेजर का ये दोनों क्लॉज आपको क्लियर हो गया। वेरी गुड। सेक्शन नंबर 196 में लिखा हुआ नॉलेज आपको मिल गया। और बार बार लिखना, this is top level manager and we are not talking about departmental manager. और ये भैया वाला एग्जाम्पल भी लिख देना, a company has production manager, it can have MD, but a company having finance manager and MD वो भी अलाउड है। A company having top level manager, general manager, company का general manager and MD, this can not be this can not be envisaged, this can not take place because section 196 में लिखा हुआ है at the same time a company cannot have the post of MD and general manager simultaneously. Is it okay? थक गए? Yes sir. थोड़ा सा और, थोड़ा सा और मेहनत तो आज हमारा पूरा एजेंडा और आपके संग जो टाइप्स ऑफ कंपनीज पढ़ रहे थे हम लोग वो पूरा कवर हो जाएगा। सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 6 पे आ जाइए एक बार। एसोसिएट कंपनी के बारे में पढ़ते हैं हम लोग। Associate company, section 2 clause number 6, और स्लाइड्स में भी जो लोग स्लाइड से पढ़ रहे हैं स्लाइड्स में भी सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 6 associate company investor company का डेफिनेशन दिया हुआ है। एक बार फुल पेज कर दो। तो जो लोग स्लाइड से पढ़ रहे हैं वो स्लाइड में आ जाइए और जो लोग क्लॉज से पढ़ रहे हैं वो क्लॉज पे आ जाइए। Sir what is the meaning of this, मैं आपको दिखाता हूँ स्लाइड से एक बार। पहले वहां पर आपको ले गया था जहां पे आप अपने बुक्स में सब कुछ कर रहे होंगे। सेक्शन 2 क्लॉज नंबर 6, देखो ध्यान से। Sir what do you mean by an investor company? Layout once. Investor company एक ऐसी कंपनी है, मेरी बात ध्यान से सुनना, investor company has a significant influence, आपके बुक्स में भी मिल रहा होगा जो लोग को मैंने बुक खुलवाया है, where one company has significant, इस बार वर्ड यूज करोगे, जो लोग वर्ड्स जो आपको एग्जाम में यूज करना है वो है सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। मेरी बात ध्यान से सुनो, investor company has a significant influence over another company, and when I say significant influence, उसमें से दो एरो निकल रहे हैं, नीचे डिफाइन किया होगा। Significant influence means either you are controlling 20% और more of the voting power, equity capital अगर मैं ब्रॉडली बोलूं, या आप कंट्रोल कर रहे हैं बिजनेस डिसीजंस। एक मिनट एक मिनट, जब हम होल्डिंग सब्सिडरी पढ़ रहे थे, आज ही पढ़ रहे थे, वहां पढ़े थे controls the composition of BOD, पर इसमें मैं क्या पढ़ रहा हूं, कंट्रोल्स द बिजनेस डिसीजंस। ये सब वर्ड्स पर फोकस करके आपको खेलना पड़ेगा फिर से।
तो याद रखिएगा ऐसे सिचुएशन में when I am controlling the business decisions under an agreement, तो जानबूझ के पता है एग्जाम में क्या आएगा, आपसे पूछता हूं, ए लिमिटेड बी लिमिटेड का 18% इक्विटी होल्ड करता है, पर आपस में अग्रीमेंट है और ए लिमिटेड अग्रीमेंट के कारण इसके बिजनेस डिसीजंस लेता है। कॉपी कर लेना। तो हड़बड़ी में अगर आप पढ़ेंगे 18% देखते हैं आप तो रिजेक्ट कर देंगे, ए 20% क्रॉस नहीं हुआ है वोटिंग पावर, ए सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस नहीं हुआ है, ये होल्डिंग सब्सिडरी का केस नहीं है। पर मैं बोलूंगा आपको, क्या बोलूंगा, हो गया बिकॉज और दिया गया था। जानबूझकर एमसीक्यू और केस स्टडी में 19% लाके छोड़ देता है और आपको तब पहचानना पड़ता है controls the business decisions under an agreement. तो अगर आप सारे डिसीजंस ले पा रहे हैं तो माना जाएगा that investor company has a significant influence. तो जो लोग बुक से पढ़ रहे थे ये वर्ड्स मिल रहे हैं सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का डेफिनेशन जो मैं आपको पोर्शन खुला के आया था, did you get these words? और ये ए लिमिटेड वाला एग्जाम्पल कॉपी करो, ए लिमिटेड होल्ड कर रहा है बी लिमिटेड में 18% एंड आपस में अग्रीमेंट हुआ हुआ है जिसके फलस्वरूप वो बिजनेस डिसीजंस ले रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में हम बोलेंगे कि फिर भी वो हो गया इन्वेस्टर एसोसिएट, यानी जो होल्ड कर रहा है वो इन्वेस्टर कंपनी है, जिसमें होल्ड किया जा रहा है वो एसोसिएट कंपनी है। Is it fine everyone? पर अगर मैं बोलूं एक एग्जांपल देकर, एक्स लिमिटेड जो है वो 60% होल्ड कर रहा है वाई लिमिटेड का वोटिंग पावर। जल्दी बताओ चैट बॉक्स में, मैं वेट करता हूं। क्या एक्स लिमिटेड इन्वेस्टर कंपनी है और वाई लिमिटेड एसोसिएट? अभी तो पढ़े हो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस वाली बात, जल्दी बताओ। देखें बच्चे क्या लिख रहे हैं, लेट मी नो, जल्दी बोलो, मैं वेट करता हूं। एनीवन? एक्स लिमिटेड क्या इन्वेस्टर कंपनी है और वाई लिमिटेड क्या इसकी एसोसिएट कंपनी है? मुझे बताइए, एक्स लिमिटेड और वाई लिमिटेड में क्या इन्वेस्टर और एसोसिएट का रिश्ता बन रहा है? जल्दी बताइए मुझे, लेट मी नो जल्दी। तो आंसर बहुत क्लियर है, मेरे को तो पता भी चल गया है और आपको भी पता चल गया होगा। X limited Y limited 60% voting power की जो मैं बात बोल रहा था आपको, याद रखिएगा, यहां पर याद रखिएगा, अच्छे से याद रखिएगा, इस बार यहां क्या होने वाला है, ये होल्डिंग माना जाएगा और सब्सिडरी। तुम तो बस वो लकीर के फकीर अभी सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस पढ़ के उसके हो गए, हाँ हाँ 20% के ऊपर तो हो जाता है, but if you cross more than 50%, याद है ना आपको होल्डिंग सब्सिडरी का डेफिनेशन, तो फिर वो होगा। तो इसीलिए यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है that investor company has a significant influence, but ये एसोसिएट कंपनी को डिफाइन कर रहा था कि जो किसी कंपनी अगर कोई उसमें सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज करता है तो वो उसकी एसोसिएट हो गई, but it is not a subsidiary company. यानी कि याद रखना, अगर वो सब्सिडरी कंपनी का थ्रेशोल्ड क्रॉस कर रहा है तो उसको फिर नामकरण हम चेंज कर देंगे, वो एसोसिएट इन्वेस्टर के रिश्ते में नहीं है।
And it includes a joint venture company. Joint venture companies क्या होती हैं, डेफिनेशन नीचे दिया हुआ है, आपकी बुक्स में भी दिया हुआ है एक्सप्लेनेशन में। जो जॉइंट कंट्रोल है और इन लोग आपस में फिर नेट एसेट्स प्रॉफिट्स शेयर करते हैं। ऐसे क्लासिक एग्जाम्पल्स हैं जॉइंट वेंचर कंपनीज के, मैंने एग्जाम्पल भी लिखा है। और आप अकाउंट्स टीचर आपको इन्वेस्टर, एसोसिएट, जेवी ये सब पढ़ाएंगे, वहाँ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और इंड एएस होते हैं, पर वहाँ डेफिनेशंस थोड़े से अलग होते हैं। तो ये सब एग्जाम्पल्स हैं जेवी में, जहाँ ये दो कंपनीज मिलकर एक जेवी कंपनी बनाया है जिसमें ऐसी ऐसी होल्डिंग है। ये सब फिगर्स चेंज होते रहते हैं पीरियोडिकली, कोई अगर अपना होल्डिंग डाइल्यूट कर दे, but these are two classic examples of JV company के दो अच्छे एग्जाम्पल्स यहाँ पर हैं जो स्लाइड में आप घर में वापस पढ़ सकते हैं। But tell me, did you understand associate and investor company? Investor company क्या हो गया? जो सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज कर रहा है। सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस दो तरीके का है, या तो आप उस कंपनी में 20% और मोर वोटिंग पावर होल्ड करते हैं, but of course more than 50 नहीं बोलोगे, बिकॉज मोर देन 50 बोलते हैं फिर वो एचएस बन जाएगा, होल्डिंग सब्सिडरी। या आप कंट्रोल करते हैं, हाँ लड़का बोलता है पढ़ाया वैसा, control composition of BOD, no no no, आप कंट्रोल कर रहे हैं business decisions under agreement, okay. चाहे आपकी होल्डिंग फिर शायद 18% हो, फिर भी आप सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस एक्सरसाइज कर लेंगे। तो did you understand investor and associate company का ये पोर्शन? तो यहां से काफी एमसीक्यूज और क्वेश्चंस आते हैं। हम लोग once we do these topics we will understand. Now एक इंटरेस्टिंग चीज और, फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन एक बार करते हैं अब हम, फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन। और मैंने आपको पूछा था एक दिन, क्या फॉरेन कंपनी कंपनी है? नहीं, बिकॉज कंपनी का मतलब होता है जो इंडियन कंपनीज एक्ट के अंदर बनी है। फॉरेन कंपनी बॉडी कॉर्पोरेट हो सकती है, but it's not a company, मतलब सेपरेट एंटिटी है, परपेचुअल सक्सेशन है, but foreign company is not a company within the meaning of Companies Act. But Bharat में फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन क्या है, फॉरेन कंपनी क्या होती है? तो चलिए पहले आपसे क्वेश्चन पूछता हूं। A company is incorporated in Singapore and has a branch in Dubai, London. Chalo, chat box, is it a foreign company? Full page. A company is incorporated in Singapore and has a branch in Dubai, London. Is it a foreign company? Check करके बताओ मुझे, क्या ये फॉरेन कंपनी मानी जाएगी? A company is incorporated in Singapore and it has a branch in Dubai, London. Is it a foreign company? सोचो, सोचो, एनालाइज करो और फिर मुझे बताओ, क्या इसे आप फॉरेन कंपनी बोलेंगे? अच्छे से सोचो।
तो आपने क्या देखा यहां पर? अ कंपनी सिंगापुर में बनी है, ब्रांच दुबई लंदन में, is it a foreign company according to Companies Act layout? ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, दो तीन बार एग्जाम्स में आया हुआ है। तो हिंदी में सुनो, अगर मैं भी स्टूडेंट होता आपकी तरह, जब मैं छोटा था आज से इक्कीस साल पहले, मैं भी अगर हड़बड़ी में पढ़ता, सिंगापुर इंडिया के बाहर है, दुबई लंदन जाऊंगा मैं भी एक दिन, क्या ये फॉरेन कंपनी? आप ऑफकोर्स यस लिखेंगे सारे फॉरेन कंट्रीज का नाम सुनकर। पर आज पता चलेगा फॉरेन कंपनी कहलाने के लिए पहला कंडीशन है incorporated outside India, that is condition one. पर कंडीशन टू भी तो देखोगे ना आप, कंडीशन टू क्या है? आपका इंडिया में कोई प्लेस ऑफ बिजनेस होना चाहिए, कोई भी आप branch office, share registration office India में कुछ हो, और इंडिया में आप कोई भी बिजनेस एक्टिविटी करते हो इलेक्ट्रॉनिकली, फिजिकली, किसी भी तरीके से। मेरी बात वापस सुनो, फॉरेन कंपनी के लिए दो कंडीशंस चेक होते हैं। आप तो इस क्वेश्चन क्वेश्चन कॉपी किया ना सबने, आप तो इस क्वेश्चन को पढ़ के भावुक होकर क्या बोलेंगे, हाँ हाँ ये इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, ये फॉरेन कंपनी है, मेरे संग रहना। आज के बाद कोई पूछे ये क्वेश्चन, बल्कि तुम पूछना, बच्चा हड़बड़ा के बोलेगा yes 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 yes, but आप बोलोगे नो भाई, दो चीजें हैं, इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया एंड या तो प्लेस ऑफ बिजनेस हो इंडिया में, या किसी भी तरीके से आप इंडिया में बिजनेस करते हो फिजिकली, इलेक्ट्रॉनिकली, ई पोर्टल्स के थ्रू, तो आप फॉरेन कंपनी माने जाओगे। पक्का एवरीवन? तो एक बात बताओ मेरे को, जैसे आपने नाम सुना होगा वॉलमार्ट, ओके, बहुत बड़ी कंपनी है वर्ल्ड की, नेस्ले, अंडरस्टूड, कैडबरी, ये सब क्या है? फॉरेन कंपनी जो ओरिजिनली। तो इंडिया में जो तुम कैडबरी चॉकलेट खाते हो और पैकेट पे कैडबरी का नाम देखना, देखोगे इंडिया में कहीं पे मैन्युफैक्चर, और इंडिया की उनकी सब्सिडरी बनी हुई है वो मैन्युफैक्चर कर रही है, तो वो कंपनी फिर इंडियन कंपनी हो जाएगी। Cadbury India private limited, Coca Cola India private limited, example दे रहा हूं, बिकॉज फिर वो वाली जो है विंग वो इंडियन कंपनी है, पर जो ओरिजिनल कैडबरी या वो है वो फॉरेन कंपनी हो सकती है because it has been incorporated outside India and has a place of business in India physically or does any business activity in India physically or electronically. तो ये चीज एकदम ध्यान देना, और जो इन क्लासेस को देख रहा है, रिवीजन कर रहा है लगातार, उन्हें सब कुछ याद रहेगा। तो did you understand foreign company का ये क्वेश्चन ही आपको याद दिला देगा कॉन्सेप्ट कि नहीं, जो दिखता है वो है नहीं, यहां पे तो कुछ और मीनिंग निकल रहा है। तो फॉरेन कंपनी को क्या इंडियन कंपनीज एक्ट का पालन करना पड़ता है? यस, सम प्रोविजंस लिख लो, full page of Indian Companies Act are applicable to foreign companies. कुछ कुछ प्रोविजंस इंडियन कंपनीज एक्ट के फॉरेन कंपनीज को भी अप्लाई करते हैं। तो some provisions are also applicable to foreign companies.
तो इसलिए चाहे वो कंपनी नहीं है पर हम मुक्ति कैसे दे दें, हमारी धरती पर पैसा कमा रहे हो, how can we give you the relaxation? So some provisions of Indian companies are applicable to foreign companies. कुछ provisions of Indian companies are applicable to foreign companies. Will you remember this everyone? ध्यान से देखा आपने तो फॉरेन कंपनी का डेफिनेशन भी क्लियर हो गया है, जो आपके बुक में था उसमें प्लीज आपने अंडरलाइन किया होगा। अगर मैं बुक को दिखाऊं तो इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया भी और any type of business activity. I hope you are writing it also, सिर्फ आलस में देख तो नहीं रहे, पक्का? चलिए last topic for the day, this is, सारे डेफिनेशंस हो गए ऑलमोस्ट। कुछ डेफिनेशंस, अ, बहुत सिंपल होते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलकर कुछ डेफिनेशन होगा। सेक्शन 2 क्लॉज 40 बुक में भी एक बार खोल लेना, ये रीडिंग है, बहुत सिंपल है, ये आपके अकाउंट्स टीचर्स भी आपको पढ़ाएँगे। ये सारे पीएल बैलेंस शीट, ये notes to financial statement, notes to FST, ये सब भी क्या है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट के पार्ट हैं। बट कैश फ्लो स्टेटमेंट कुछ कुछ केस में अगर आप अटैच नहीं करें तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओपीसीज मैंने बोला बहुत रिलैक्सेशन है, small company, private company, startups, हर प्राइवेट कंपनी को एग्जेम्पशन नहीं है, private company, startups and dormant company जो लास्ट 2 सालों से इनएक्टिव है, कोई टाइप का बिजनेस एक्टिविटी या ट्रांजैक्शन नहीं हो रहा है, देखेंगे अभी। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का डेफिनेशन एक स्लाइड में आया था, आप प्लीज बुक में भी लिख दीजिएगा सिंपल। और ये क्वेश्चंस आता है which companies may not include cash flow statement MCQ और में, तो ये याद रखिएगा। ओपीसी सबको पता चल गया आज। स्मॉल कंपनी मैंने बता ही दिया था, चाहे जल्दी बताया था, अलग से थोड़ा करवाऊँगा। एक प्राइवेट कंपनी है ओपीसी भी, स्मॉल कंपनी भी। स्मॉल कंपनी की पेड अप कैपिटल 2 करोड़ क्रॉस नहीं करती है, फिगर्स चेंज होता रहता है समय समय से, एंड टर्नओवर उनका 20 करोड़ क्रॉस ना करे, पक्का। लास्ट टॉपिक इज, हाँ कुछ छोटे छोटे डेफिनेशंस बच जाएँगे, वो बहुत सिंपल है, जैसे जैसे चैप्टर्स आएगा हम लोग कर लेंगे। नाउ सेक्शन 8 कंपनी में आ जाइए। What is a section 8 company? Very popular concept. और सेक्शन 8 कंपनी जो है आप देखोगे लॉट ऑफ रिलैक्सेशंस होते हैं सेक्शन 8 कंपनी को भी। पब्लिक कंपनी को छोड़कर सबको ही रिलैक्सेशन है। ये कोई अच्छे उद्देश्य के लिए अगर सेंट्रल गवर्नमेंट इनको लाइसेंस देता है, अगर इनका अच्छा उद्देश्य होता है जो आपको लिस्ट दिया हुआ है, any other object, any other useful object, और इनको जो भी प्रॉफिट्स होता है वो अपने ऑब्जेक्ट्स में लगा देते हैं प्रमोशन के लिए। इनको डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन इनके लिए प्रोहिबिटेड है, they can not distribute dividend to its members. Sir कर देंगे तो अंजाम भी देखेंगे एक दिन, पर सेक्शन 8 कंपनी का आइडिया मिला आपको सिर्फ basic. Section 8 company can be a private company, लिख लिया होगा नोट्स में, और अ पब्लिक कंपनी।
प्राइवेट या पब्लिक दोनों हो सकता है, but they don't have to add layout. Central government इनको एक रिलीफ दे के रखता है, इनको नाम के एंड में सेक्शन 8 कंपनी को अपने सेक्शन 8 कंपनी को नाम के एंड में ना प्राइवेट लिमिटेड लिखना है या लिमिटेड लिखना है, ये प्राइवेट या पब्लिक कुछ भी हो सकता है। बट इनका मेन चीज आपको याद होना चाहिए दैट ऑब्जेक्ट्स प्रॉफिट्स जो होता है वो उसी में यूज कर लेते हैं और यहाँ पर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन प्रोहिबिटेड होता है। तो ये बेसिक्स आपको समझ में आ गया। Section 8 company is a company formed under section 8 and license is given by central government if three conditions are satisfied. तीन कंडीशंस क्या-क्या है जो अच्छे उद्देश्य के लिए बनी है, जो प्रॉफिट्स होता है उसको वापस उसी में लगा देते हैं, and they don't distribute dividend to its members, अपने मेंबर्स को कर ही नहीं सकते, तो इनको हम बोलेंगे section 8 company. It can be a private company, it can be a public company, but good news, नाम के एंड में इनको ये लिखने की दरकार नहीं पड़ती है, प्राइवेट लिमिटेड या लिमिटेड, सेंट्रल गवर्नमेंट इन्हें लाइसेंस दे सकता है। सर एक बात बताइए, आज आपने ओपीसी बताया, सेक्शन 8 कंपनी बताया, ये सारी कंपनीज आप एक दिन मेरे से पढ़ोगे, स्पाइस प्लस नाम का एक फॉर्म होता है, उस मैकेनिज्म को फॉलो करके एंड अदर लिंक्ड फॉर्म्स को फॉलो करके ओपीसी, सेक्शन 8 कंपनी सब स्पाइस प्लस मैकेनिज्म के अंदर इनकॉर्पोरेट हो सकती है। उसमें बहुत सारे फॉर्म्स हैं, आप एक दिन मेरे से पढ़ोगे, पर बहुत फेमस नाम है spice plus. Okay, spice plus of course मैंने आपको बताया था सब फॉर्म्स के नाम है shortcut, simplified proforma for incorporating companies electronically, spice, ये मसाला वाला स्पाइस का बात नहीं हो रहा है। डॉर्मेंट कंपनी, कोई कंपनीज एक्ट के अंदर एक नॉर्मल कंपनी बन गई और फिर देखा गया कि कोई इनएक्टिव कंपनी है जो पिछले 2 सालों से कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर रही है, बड़ी ट्रांजैक्शन या कोई बिजनेस नहीं कर रही है, तो वो अपने आप को डॉर्मेंट कंपनी का स्टेटस लेकर रखती है। ये याद नहीं करना है, जब वापस आएगा मैं बता दूंगा। और 5 साल तक वो इनएक्टिव कंपनी का स्टेटस एंजॉय कर सकती है, कुछ रिलैक्सेशन मिलेंगे, बट 5 साल के अंदर उसे फाइनली काम का शुरू करना पड़ेगा, वरना आरओसी स्ट्राइक ऑफ कर देगा। तो dormant company definition you don't have to learn now, जब सिलेबस में आएगा तब मैं बता दूंगा, पर आइडिया मैंने आज ही आपको दे दिया कि what do you mean by the word dormant company. तो फाइनली 2 मोर मिनट्स, आप अगर देखो सारे डेफिनेशंस ऑलमोस्ट हमने टच कर दिया है यहाँ पर, ऑलमोस्ट एवरी डेफिनेशन। कुछ और डेफिनेशंस आएंगे वो सिलेबस में जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे पढ़ेंगे। लास्ट डेफिनेशन एक और है प्रमोटर का, कि प्रमोटर का मतलब कौन होता है, जो कंपनी को बेसिकली कंट्रोल करे या जिसका नाम कंपनी के कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स में उसका नाम वहां लिखा रहे। तो प्रमोटर भी रीडिंग कैटेगरी का है, हु डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ये प्लीज सेक्शन नंबर खोल लो बुक में, बस गिव मी मोर 2 मिनट्स। आज थोड़ा लंबा क्लास हो गया, संडे है, मैं भी एक्साइटेड हुआ हुआ हूँ। तो प्रमोटर का जो कॉन्सेप्ट है, प्रमोटर वो शख्स है जो कंट्रोल करता है ये लाइन याद रखना। सर आज कंट्रोल तीन बार आया, मेरे संग संग याद कर लो। होल्डिंग सब्सिडरी में कंट्रोल कॉम्पोजिशन ऑफ बीओडी था, यस सर। इन्वेस्टर एसोसिएट में कंट्रोल्स बिजनेस डिसीजंस था। यहां पे कंट्रोल द अफेयर्स डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, कैसे भी, ओके। या जिनका नाम प्रोस्पेक्टस में लिखा हो या कंपनी का एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है एनुअल रिटर्न, वहां लिखा रहता है, आपको सिखाऊंगा ये भविष्य में। या जो कंपनी को इंस्ट्रक्शंस देता रहता है और बोर्ड है ना उनके अनुसार चलता है। अब तुम बोलोगे अच्छा ये आपने अपने बुक में खोला, जिनके पास बुक है सेक्शन टू क्लॉज सिक्सटी नाइन नंबर देखकर वहां ये सब वर्ड्स आपको भी मिलेंगे। Control the affairs, board is acting, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है, board is acting under their directions, ये सब लिख रहे हो, ओके। तो प्रमोटर इन तीनों में से कोई भी हो सकता है। अब तुम बोलोगे सर बोर्ड को तो लॉयर्स भी एडवाइस देते हैं, कंसल्टेंट्स भी एडवाइस देते हैं, सर सीएस भी एडवाइस देते हैं। तो जो सीएस लॉयर कंसल्टेंट्स एडवाइस देते हैं, रिमेंबर वो वाला जो एडवाइस होता है ना, जो बोर्ड को लॉयर सीएस और कंसल्टेंट्स देते हैं, याद रखना वो वाला जो एडवाइस है वो एडवाइसर्स वो प्रमोटर्स नहीं माने जाएंगे। वो डेफिनेशन में प्रोवाइडेड दैट बोल के लिखा हुआ है। आप अगर डेफिनेशन देखोगे और प्रमोटर का ही डेफिनेशन देखोगे तो वहां पर आपको मिलेगा that these are not considered as promoters. Nothing will apply to person acting in a professional capacity. कि जो प्रोफेशनल कैपेसिटी में काम कर रहे होते हैं, रिमेंबर, तो जो भी प्रोफेशनल कैपेसिटी में काम कर रहे होते हैं वो यहाँ पर नहीं माने जाते हैं प्रमोटर। और इसको समझाने के लिए मैंने यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया है जो आप होमवर्क में पढ़ोगे, नहीं समझ में आए तो मुझे ज़रूर पूछना, पर वहां पर देखोगे कि एक सीए है जो प्रोफेशनल एडवाइस देता है वो प्रमोटर नहीं माना जाएगा, पक्का एवरीवन। पर जो आपको कंपनी को फिनेंस करेगा ना, फिनेंसर हमेशा पंचायती करेगा, वो कंट्रोल करना चाहेगा, उसको आप प्रमोटर का दर्जा दे दोगे। पर CS will not be considered as a promoter, CA will not be considered because वो जो सिर्फ प्रोफेशनल एडवाइस देता है, क्योंकि तुम तो लकीर के फकीर हो गए ना पॉइंट सी में, जिनके एडवाइस से बोर्ड काम करता हो, ये लाइन मिला आपको, पर वो प्रमोटर वहां नहीं माने जाएंगे। Is it okay? कुछ होमवर्क ले लो, कुछ डेफिनेशंस हम लोग रीड करेंगे जब सिलेबस में आगे, they are reading category, they are not important. Section two का 59, सेक्शन टू क्लॉज 60, ये रीडिंग कैटेगरी के डेफिनेशन है जो जरूर पढ़ के रखोगे आप। उसके बाद और बाकी जैसे जैसे आते जाएगा वो हम लोग पढ़ते रहेंगे। डेफिनेशन ऑफ फाइनेंशियल ईयर, जब मैं एजीएम पढ़ाता हूँ तो इस चीज़ को बता देता हूँ। फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैंने स्लाइड से बताया था। फाइनेंशियल ईयर का डेफिनेशन कि नॉर्मली फाइनेंशियल ईयर फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च होता है, पर यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, लिख के रखो।
भविष्य में जब हम लोग चैप्टर्स पढ़ेंगे then we'll discuss this. Financial year में एक एक्सेप्शन है कि कुछ कंपनीज का फाइनेंशियल ईयर अलग हो सकता है क्योंकि उनकी बाहर में है, इंडिया के बाहर होल्डिंग सब्सिडरी, तो उनके साथ मैच करने के लिए कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाने के लिए आप सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेते हैं दूसरा फाइनेंशियल ईयर फॉलो करने के लिए। एक बार लिख के रख लीजिए, मैं आपको कभी इसको वापस जब चैप्टर्स करवाऊंगा तब बताऊंगा। ये भी रीडिंग लिखो, ट्राइब्यूनल को काट करके रीजनल डायरेक्टर लिखना है यहाँ पर, रीजनल, किसी के बुक में अगर ट्राइब्यूनल लिखा हुआ है रीजनल डायरेक्टर, ये सब बेसिक्स मैंने आपको बताया भी था। I will wait, please write down. Financial year हम लोग फिर से पढ़ लेंगे। फॉरेन कंपनी हो चुका है पक्का everyone, sure? So I am feeling so happy. ये सब भी हम लोग रीडिंग में लिखो, डिबेंचर्स, डिपॉजिट्स, रीडिंग मतलब जब चैप्टर्स में आएगा तो करना है आपको, उसके लिए टेंशन में आने की दरकार बिल्कुल भी नहीं है। ये company limited by guarantee, company limited by shares, यहाँ पे मेमोरेंडम में लिखा रहता है कि वाइंडिंग अप में हम इतना कंट्रीब्यूट करेंगे, लिमिटेड बाय शेयर्स। तो फाइनली, अब फाइनली क्लास खत्म कर दूंगा, कर रहा हूँ, कर रहा हूँ, एक मिनट, समिंग अप करके ताकि आपका एफर्ट कम हो जाए। सर इतना पढ़ाएं आज तो एफर्ट ही एफर्ट लग रहा है। नो नो नो, ये सारी पहले की बातें हैं। स्मॉल कंपनी मैंने आपको बता भी दिया था बातों बातों में, और स्लाइड में भी आप देखोगे तो आप समझ जाओगे, और अलग से आपको एक लिंक भी भेज दूंगा। पहले फिगर 50 लाख था, अब 2 करोड़ है। पहले फिगर 2 करोड़ था टर्नओवर का, 20 करोड़ है। और ये सब चीज़ें चाहे ऊपर सेटिस्फाई हो भी जाएं, पर अगर ये टाइप की कंपनीज होती हैं तो वो स्मॉल कंपनी नहीं मानी जाती है। इस पर मैं आपको एक लिंक जब बना के भेज रहा हूँ अलग से, आज ही भेज दूंगा, तो उसमें कई क्वेश्चंस भी मैंने करवाया है आपको कॉन्सेप्ट को और तगड़ा करने के लिए। These things have been done, जब मैं स्लाइड्स को जल्दी जल्दी यहाँ घुमा रहा था। And finally last but not the least, अब देखो ये है आज के क्लास का सारांश। Did I complete with you OPC? Yes, concepts दे दिया मैंने। Public, private, holding, associate, listed, unlisted, government, small, dormant, section 8। निधि कंपनी का मतलब क्या होता है, इसमें जो मेंबर्स होते हैं उन लोग basically they want to promote savings, कि आपस में पूल करते हैं, पीरियोडिकली कंट्रीब्यूशन डालते हैं, फिर किसी को अगर पैसे की दरकार होती है तो उसी से लोन देते हैं। तो this is not to be done. Liability के बेसिस में limited by shares, the liability is limited to unpaid amount on the shares. अगर 10 रुपए की शेयर है, 7 रुपए आपने दे दिया तो आपकी 3 रुपए की लाइबिलिटी है। Limited by guarantee, memorandum of association में पहले से लिखा होता है वाइंडिंग अप के समय हम इतना देंगे। सर ऐसी कंपनियां होती है क्या बाजार में? हाँ होती है, क्यों नहीं होती है। हिंदुस्तान क्लब कैलकाटा में बहुत फेमस कंपनी है। Hindustan club company limited by guarantee के रूप में बना हुआ है, चेक करना उसके साइट पर जाके।
अनलिमिटेड कंपनी, यहाँ liability of share holders unlimited है टुवर्ड्स द क्रेडिटर्स। एमवे जो प्रोडक्ट आप सुबह आज लगाए होंगे, चमकाए होंगे, तो एमवे का जो कंपनी है वो इसी टाइप से बना हुआ है। तो ये आपने देखा, इन्वेस्टर एसोसिएट देखा। तो आप ये स्लाइड्स में एक काम करना, यहाँ लास्ट में जब सारा पढ़ाई खत्म हो जा रहा है, सारे टॉपिक्स हो जा रहे हैं, आप देखोगे मैंने एग्जाम्पल बना के आपके लिए दिया है एसोसिएट इन्वेस्टर के रियल लाइफ रिलायंस के एग्जाम्पल्स। ये देखो, गारंटी कंपनी का एग्जाम्पल, अनलिमिटेड कंपनी का एग्जाम्पल, एंड मैंने यहाँ पर आपके लिए ये स्लाइड्स वर्क क्यों नहीं कर रहा, रिलायंस का भी एक एग्जाम्पल यहाँ वर्क करके, अच्छा वो अलग था, एक स्लाइड होगा जिसमें रिलायंस के कौन-कौन से इन्वेस्टर एसोसिएट्स हैं या रिलायंस के भी एसोसिएट्स कौन है, होल्डिंग सब्सिडरी क्या है, वो स्लाइड भी आपके संग शेयर करूंगा। So this is all for today. बहुत पढ़ लिया आपने और आज आपको पता चल गया है अमेंडमेंट्स क्या थे फरवरी 2021 वाले जो अमेंडमेंट्स थे स्मॉल कंपनी और ओपीसी का। And you also got to know types of companies. ये चार्ट आज ही रिवाइज करोगे। गवर्नमेंट कंपनी में पुरानी डेफिनेशन के साथ नया डेफिनेशन का विंग भी है। और कोई क्वेरी अगर आपको हो तो आप मुझे ऑडियो व्हाट्सएप कर देना nine eight three zero two five nine double zero two. और जो लाइफ टू होम वाली बैचेस हैं उनके टाइमिंग्स मैं आपको व्हाट्सएप करके आप मुझसे मंगवा लीजिएगा कि कौन से बैच की क्या टाइमिंग्स हैं। कल मोस्ट प्रॉबेबली हम लोग क्लास करेंगे, most probably will be meeting tomorrow. मैंने क्या टाइम बोला था आपको, कितने बजे बोला था? छः बजे बोला था, पर why did I say six o'clock? मैं तो शायद आफ्टरनून में लेता हूँ ना। अच्छा देख लूँगा, अब हो सकता है कल शाम को छः बजे हम लोग क्लास लेंगे, तो will discuss and update you. Thank you so much. Sorry to आपका संडे थोड़ा सा ख़राब हुआ है, पर आप बाद में रियलाइज़ करोगे कि एक ही गो में हमने सारे टाइप्स ऑफ कंपनीज को आज कवर कर लिया with all important definitions, ancillary definitions like net worth, turnover, सब कुछ जो भी नजर आ रहा था। एंड कुछ और हम लोग करेंगे आने वाले दिनों में। अब आप पूछना चाहेंगे जो डेफिनेशंस आपने नहीं कराए अभी मत पढ़िएगा। सर क्या हम लोग सिलेक्टिव स्टडी कर रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं। वो डेफिनेशन एक डिक्शनरी है, जैसे जैसे चैप्टर्स में आएगा और कर लेंगे, और कुछ बच जाए इग्नोर कर दीजिएगा, कोई टेंशन नहीं है। आपको जो मैं बोलूं वैसा करिएगा। Thank you so much. End the streaming please. Streaming end किया? एंड एंड हाँ, एंड कर दिया। लिंक आ जाएगा क्या? हाँ।